आप सभी को नमस्ते। ये जो लेसन है इसमें हम प्री हिस्टोरिक एरा मतलब कि प्रागैतिहासिक काल के बारे में बातचीत करेंगे। प्रागैतिहासिक काल प्री हिस्टोरिक एरा इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि पिछली बार मेंस में इसमें से एक क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि मीसोलिथिक एज के बारे में, वहाँ की जो केव्स और पेंटिंग्स हैं उसके बारे में आप बताइए। बहरहाल ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट इसलिए नहीं है क्योंकि बहुत बेसिक टॉपिक है और हिस्ट्री ऑप्शनल जो मेरा था उसमें बहुत ज़्यादा पढ़ना पड़ता है। तो हम सिर्फ इतना बेसिक कवर करेंगे कि हर टॉपिक के बारे में आपको दो तीन पॉइंट्स दो तीन पॉइंट्स पता हो, और यदि इस तरह का कोई क्वेश्चन उभर करके आता है एग्ज़ाम में तो आप ज़रूर ही उसको रिलेट करके एग्ज़ाम में लिख सकें। और जैसा कि आप सभी को पता ही है कि आप हमेशा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, जिससे एजुकेटर्स को तो लाभ मिलेगा ही, साथ ही साथ आप रिव्यू, शेयर और कमेंट्स करके भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। खैर चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तो स्टोन एज इसको कहा जाता है। स्टोन एज में को हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। इसमें आप में से कुछ लोगों ने पहले भी बताया भी है और मैं मैंने भी बताया कि बहुत सारे जो ईयर्स हैं वो वेरी करते हैं, कुछ बुक्स में अलग है, कुछ बुक्स में अलग है। तो लगभग लगभग ये टाइम पीरियड है, कोई भी एग्जैक्ट टाइम अभी तक डिड्यूस नहीं कर पाया, बता नहीं पाया। तो पहला है पैलियोलिथिक पीरियड, जो सबसे पुराना माना जाता है, जो दो मिलियन ईयर्स बीसी से लेकर के दस हज़ार ईयर्स बीसी तक माना जा सकता है। उसके बाद में मीसोलिथिक है, जो बीच का पीरियड है, जो दस हज़ार से लेकर के सात हज़ार तक माना जाता है। और नियोलिथिक पीरियड है, जो सात हज़ार से लेकर के दो हज़ार आठ सौ, ये जो दो हज़ार आठ सौ बीसी है, लगभग इसी समय हड़प्पा सिविलाइजेशन, हड़प्पन सभ्यता भी शुरू हो गई थी। तो नियोलिथिक पीरियड और हड़प्पा का समय लगभग लगभग एंडिंग जो है और उसकी स्टार्टिंग लगभग लगभग मैच करती हुई है। शुरू करते हैं पैलियोलिथिक पीरियड से। हर के बारे में हम थोड़े बहुत फीचर्स देखेंगे, उनको समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले ये वाला जो पीरियड था, इस समय ह्यूमन का इवोल्यूशन हुआ। ह्यूमन का इवोल्यूशन मतलब कि मनुष्य के अंदर की जो हड्डियाँ थी या अन्य प्रकार के जो ढांचे थे वो बदलते रहे। जैसे कि पहले कुछ जगह पे बड़े सिर वाली मस्तिष्क पाए गए हैं, फिर धीरे धीरे वो इवॉल्व होकर के आज जैसे हम सभी के हैं वैसे पाए जाना शुरू हुए। बहुत छोटी जनसंख्या थी, बहुत सारे लोग एक साथ नहीं रहते थे, इसलिए सामुदायिक व्यवस्था, कम्युनिटी लाइफ भी उनकी कोई नहीं थी और वो केव्स में रहते थे और हंटिंग और फूड गैदरिंग पर ही वो निर्भर रहते थे। एक बात बहुत समझने की यहाँ पर यह है कि जब भी जब भी एग्रीकल्चर आया है, खेती आई है, तो उसके कारण ही कम्युनिटी लाइफ और धीरे धीरे विलेज लाइफ डेवलप हुई है। और जब भी हमारे पास में खेती नहीं रहेगी, अन्य कोई साधन रहेंगे, तब तक कम्युनिटी लाइफ और विलेज लाइफ डेवलप नहीं हो सकती है।
और एक बात और इसी में कि जब एग्रीकल्चर का सरप्लस हो गया है तब शहरों का डेवलपमेंट होना शुरू हुआ है। तो बेसिक और अनरिफाइंड टूल्स इसमें यूज़ हुए हैं, बहुत ज़्यादा कुछ खास वो रिफाइन कर नहीं पाए, कुल्हाड़ी, चॉपर वगैरह। कोई भी धर्म उस समय, रिलीजन उस समय फाइंड नहीं हुआ है। और इसका एग्जाम्पल है बहुत सरल, यदि आपको याद रखना हो तो नर्मदा वैली। तो इस तरह से हमने पैलियोलिथिक पीरियड देखा है। अब आप समझें कि इसी को ध्यान में रखते हुए हम मेसोलिथिक पीरियड को देखेंगे कि कोई भी इवोल्यूशन उस समय हुआ था। आप ध्यान रखना कि आप हमको एक एक को कंपेयर करना है। तो उस समय इवोल्यूशन हुआ था, अब कोई इवोल्यूशन नहीं हुआ। क्लाइमेट थोड़ा सा गर्म होने के कारण से पॉपुलेशन बढ़ने लग गई और इसके कारण से धीरे धीरे कम्युनिटी लाइफ भी बढ़ने लग गई। कम्युनिटी लाइफ थी, पॉपुलेशन ज़्यादा थी, इसके कारण से अब लोग केव्स से निकल करके हट्स में रहने लग गए, झोपड़ियों में रहते थे। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, साथ में जानवरों को रखते थे और धीरे धीरे उनको चराने के लिए भी लैंड की क्लियरिंग होने लग गई। धीरे धीरे उनको, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि अब नॉलेज ऑफ फायर आ गया था, वो आग के बारे में जानते थे, एरो हेड्स के बारे में जानते थे कि कहाँ से तिखोना होना चाहिए, और प्रोजेक्टाइल मोशन के बारे में भी वो जानने लग गए थे। म्यूरल पेंटिंग्स इस टाइम पे बहुत ज़्यादा मिली हैं, जिसका एग्जांपल है जो एक पिछले साल क्वेश्चन भी आ चुका है, भीमबेटका और लखुदियार में। भीमबेटका है एमपी में और लखुदियार है उत्तराखंड में। इसी को मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आप पिछला क्वेश्चन यदि सॉल्व करें तो आपको समझ में आ जाए कि बहुत सारे नेचुरल कलर्स उसमें यूज़ हुए हैं। ऑब्वियसली नेचुरल कलर्स कोई आर्टिफिशियल नहीं बनाए गए उस समय। क्या क्या था तो मैन, ट्रीज़, एनिमल्स, इन सब की पेंटिंग्स बनाई गई हैं। और क्या है, उन्हीं को लेकर के हंटिंग के सीन बनाए गए हैं, राइडिंग के सीन, डांसिंग के सीन, इन सब के सीन्स भी वहाँ पर डिपिक्ट किए गए हैं। इनिशियली जो सारी पेंटिंग्स थी वो थोड़ी बड़ी थी, मतलब कि अनरिफाइंड टाइप की थी, लेकिन धीरे धीरे उनमें एकदम माइन्यूट डिटेल बढ़ती गई और वो बहुत ज़्यादा रिफाइन होने लग गए। कोई भी रिलीजन अभी भी नहीं पाया गया था, लेकिन इतना ज़रूर पता चला है कि डेड बॉडीज़ जो हैं वो एक हिसाब से एक तरीके से बरी की जाती थी, तो लगता है कि शायद कुछ धीरे धीरे डेवलप होने लग गया था। इसका भी एग्जाम्पल आपको सरल याद रखना है तो नर्मदा वैली बहुत सही है। और फिर नियोलिथिक पीरियड, अब आप ध्यान रखिए कि हम सात हज़ार बीसी से अट्ठाईस सौ बीसी तक की बात कर रहे हैं। तो धीरे धीरे घर बनने लग गए थे सनराइज ब्रिक्स के, एग्रीकल्चर शुरू हो गया था। एग्रीकल्चर में क्या क्या, राइस, वीट और बार्ले। और एग्रीकल्चर आने के कारण से सीडेंटरी लाइफ, मतलब कि एक ही जगह रह करके लोगों ने रुकना प्रारंभ कर दिया और एक ही जगह रहने लगे, तो जिसके कारण से विलेजेस डेवलप हो गए। अब जब खेती होती थी तो खेत से, खेती से जो भी ग्रेन आते थे, अनाज आता था, उसको स्टोर करने के लिए पॉटरी भी डेवलप हुई। पॉटरी मतलब कि मृदु भांड, उसको टिपिकल हिंदी में बोलते हैं, लेकिन हिंदी कई बार इतनी टिपिकल हो जाती है कि वो सबको समझ नहीं आती है। तो पॉटरी, और जो पॉटरी थी उसको बनाने के लिए फिर व्हील डेवलप हुई और वो जो व्हील बनना शुरू हुआ वही धीरे धीरे फिर पहिया बन करके कार्ट में यूज़ होने लगी। तो बड़ा सरल है, लॉजिकली आप इन सबको याद रख सकते हैं। रिफाइनमेंट ज़्यादा हो गया, ये मतलब इतने सिंपल पॉइंट्स हैं कि यदि आपको कुछ नहीं बने तो पहले में अनरिफाइंड थे, फिर more refined, then completely refined, इस तरह से आप हमेशा लिख ही सकते हैं। डेड बॉडीज़ बरीड होने लग गई प्रॉपरली। और बहुत अच्छा एग्जाम्पल इसका है मेहरगढ़, जो बलूचिस्तान में है। और जब आप harappan civilization के बारे में पढ़ेंगे तो मेहरगढ़ उसमें भी आता है। तो आप समझ सकते हैं कि एक ही जगह जहाँ पर पहले एक पीरियड डेवलप हुआ, फिर धीरे धीरे इवॉल्व होकर के वो दूसरी सिविलाइजेशन में शामिल हो गया। किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं? Paintings caves of Mesolithic period, ये तो पूछा जा ही चुका है और बहुत लोग इस क्वेश्चन को छोड़ इस क्वेश्चन को छोड़ करके आए हैं। और पर्सनली मेरे को जो general studies के पेपर वन में थोड़ा सा बेनिफिट मिला, मुझे लगा कि शायद मैंने इस क्वेश्चन को अच्छे से अटैम्प्ट किया। तो आप भी सारे क्वेश्चन अच्छे से अटैम्प्ट कीजिए। एवोल्यूशन आप हमेशा देख सकते हैं, ये क्वेश्चन जरूर पूछा जा सकता है, पेलियोलिथिक से मेसोलिथिक में क्या हुआ और मेसोलिथिक से नियोलिथिक में क्या हुआ। तो आप ध्यान रखिए, मैंने आपको सारे बता ही दिया है। फिर चेंजेस एंड कंटिन्यूटी, क्या क्या चेंजेस हुए कि रिलीजन नहीं था या फिर रहते कैसे थे, हर चीज़ में जो भी चेंजेस हुआ आप उसको लिख सकते हैं। और कंटिन्यू क्या क्या हुआ कि डेड बॉडीज़ वैसे ही बरी होती थी और किस तरह की चीज़ें हैं, वो सारे पॉइंट्स हम पहले देख चुके हैं। आप उनको ध्यान में रखते हुए इन क्वेश्चंस को अपने आप भी सॉल्व करने की कोशिश कीजिए तो बहुत अच्छा रहेगा। इस तरह से ही हमने प्री हिस्टोरिक एरा के बारे में देखा। कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद। नमस्ते आप सभी को। इस लेसन में हम हड़प्पा सिविलाइजेशन, हड़प्पा सभ्यता के बारे में पढ़ेंगे। ये वाला टॉपिक प्री और मेंस दोनों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे क्वेश्चंस पहले भी पूछे गए हैं और चांसेस हैं कि आगे भी पूछे जाएंगे। तो इसको हमने दो तीन लेसन में डिवाइड किया है, जिसका ये पार्ट वन है। और आप कभी भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं unacademy के लिए, ताकि बहुत दूर दराज तक के लोगों को भी जो कोचिंग को अफोर्ड नहीं कर सकते हैं वहाँ तक एजुकेशन पहुँचाई जा सके। शुरू करते हैं। हड़प्पा सिविलाइजेशन। हड़प्पा सिविलाइजेशन को Indus Valley Civilization भी बोलते हैं, सिंधु घाटी सभ्यता भी बोलते हैं। वो इसलिए बोलते हैं क्योंकि शुरुआत में जब इसकी खोज की गई तो वो सिंधु नदी के दोनों तरफ लगभग इसके स्थान पाए गए थे, तो लगा कि शायद हाँ ये Indus Valley Civilization होगी। लेकिन बाद में और खोज करने के बाद में सिविलाइजेशन बहुत आगे तक के डायरेक्शंस में भी फैली पाई गई, तो इसलिए इंडस वैली की जगह अब इसको हड़प्पा सिविलाइजेशन बोलते हैं, इसलिए क्योंकि सबसे पहला स्थान जो खोजा गया था वो हड़प्पा था, तो उसके नाम पर harappan civilization.
कहाँ से कहाँ तक है यदि आप देखेंगे तो वेस्ट में सुतका गेंडोर तक ये है, मतलब पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की बॉर्डर पर ये रीजन स्थित है। फिर ईस्ट में देख लेते हैं, ईस्ट में यूपी में आलमगीरपुर है, यहाँ तक मतलब अफ़गानिस्तान पाकिस्तान की बॉर्डर से लेकर के यूपी में एक स्थान है, वहाँ तक इसका हॉरिजॉन्टल एक्सटेंट है। फिर ऊपर से नीचे देखें तो कश्मीर में एक चेनाब नदी के पास में मांडा है, मांडा से लेकर के नीचे डाइमाबाद जो महाराष्ट्र में स्थित है, ये इतना बड़ा इसका एक्सटेंट माना जा सकता है। कुछ जो प्रमुख सिटीज़ इसकी हैं वो मोहनजोदड़ो, अब पिक्चर भी आ गई है, बहुत सारी चीज़ें हो गई तो लोग मोहनजोदाड़ो बोलने लग गए हैं, लेकिन ये हिंदी इंग्लिश में थोड़ा सा यही हो जाता है, इंग्लिश में हर चीज़ में एक आध आ उ ई एक्स्ट्रा या कम हो ही जाता है, तो खैर कोई बात नहीं। मोहनजोदड़ो ग्रेट बात वहाँ पर है, इसके कारण वो फेमस है। हड़प्पा, चान्हूदड़ो, लोथल, लोथल में पोर्ट है, पोर्ट के कारण वो बहुत फेमस है और माना जाता है कि शायद सी ट्रेड जो मेसोपोटामिया से होता था वो लोथल के थ्रू ही होता था। फिर एक कालीबंगन, ये प्रमुख सिटीज़ हैं, आप इनके नाम याद रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, ये मेंस के लिए ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि बहुत सारे ओरिजिन, मतलब हड़प्पा सिविलाइजेशन आया कैसे, कब आया, तो इसके बारे में बहुत सारी थ्योरीज चलती हैं। लगभग लगभग हमने पिछले लेसन में देखा था कि अट्ठाईस सौ बीसी के आसपास में इसका उदय हुआ है, लेकिन कैसे उदय हुआ उस बारे में बहुत सारी चर्चा है। जैसे कुछ हिस्टोरियंस का कहना है कि theory of foreign origin, foreign से मतलब मोसा मेसोपोटामिया और सुमेरिया जो सभ्यता एग्जिस्ट करती थी वहीं से कुछ लोग निकल करके आए और धीरे धीरे यहाँ करके यहाँ बस गए। लेकिन बहुत ज़्यादा डिटेल रिसर्च करने पे पता चला कि इस तरह का नहीं है, क्योंकि जो अर्बन स्ट्रक्चर है वहाँ का नॉन यूनिफॉर्म है और हड़प्पा का यूनिफॉर्म है। यदि वहाँ के लोग आए हैं तो उनको जब अपने यहाँ की गलतियाँ पता थी तो यहाँ पर आकर के मतलब कैसे किस तरह से वो उस चीज़ को सुधार पाए। फिर उसके बाद सील्स के बारे में भी देखा तो पता चला कि हमारे यहाँ की सील्स के शेप अलग है, वहाँ की सील्स के शेप अलग है, और यदि वहीं के लोग आए थे तो फिर स्क्रिप्ट भी सेम होनी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं पाया गया है। <clears throat> जो स्क्रिप्ट है वहाँ की डिसाइफर हो चुकी है और हमारे यहाँ की अभी तक स्क्रिप्ट डिसाइफर होना बाकी है। ऐसी एक थ्योरी और है जो आर्यन ओरिजिन की बात करती है कि मतलब आर्य लोग थे वो आए यहाँ पर आकर के बसे और उन्होंने आकर के पूरी सभ्यता को विकसित किया, लेकिन फिर ऐसा नहीं पाया गया है। क्यों? क्योंकि जब आर्यंस यहाँ आए थे, और अभी तो आगे का लेक्चर एक होगा लेसन, उसमें वैदिक एज में हम पूरा डिस्कस करेंगे कि 1500 बीसी से लेकर के लगभग 600 बीसी तक जब आर्यंस थे तो वो गाँव में रहते थे। तो जब वो गाँव में रहते थे तो भाई हड़प्पा सिविलाइजेशन तो अर्बनाइजेशन वाली सिविलाइजेशन है, पूरा शहर बसा हुआ था, तो कैसे वो लोगों ने उन उस चीज़ को डेवलप किया, तो ये बात भी खारिज हो जाती है। फिर फाइनली पता चलता है एक थ्योरी और है, theory of indigenous and gradual origin. Indigenous मतलब कि यहीं के लोग थे और ग्रेजुअल मतलब धीरे धीरे उसका ओरिजिन हुआ है। तो कैसे कि लगभग 3500 बीसी से, जैसा हमने मेहरगढ़ देखा था, एक मेहरगढ़ नियोलिथिक की थी प्लेस और फिर उसके बाद में वो अर्ली हड़प्पा सिविलाइजेशन की प्लेस भी मानी जाती है, तो लगभग वहाँ से इस सभ्यता का उदय होना शुरू हुआ और फिर धीरे धीरे वो मेहरगढ़ से लोग फर्टाइल लैंड्स ऑफ इंडस के आसपास आकर के बसने लगे और इस तरह से पूरी सिविलाइजेशन मतलब एक ही साथ एक ही दिन में पूरी डेवलप हो गई हो ऐसा नहीं है, लगभग कई वर्षों के बाद में ये पूरी सिविलाइजेशन निखर के सामने आई। Chalcolithic फेज़ जो था वो भी अर्बनाइजेशन में उसने बहुत हेल्प किया। Chalcolithic फेज़ का मतलब होता है कि जहाँ जिस फेज़ में कॉपर का यूज़ किया हो, तो जब तांबे का यूज़ किया गया तो उसके कारण से बहुत सारी सहूलियत लोगों को हो गई और उसके कारण से अर्बनाइजेशन डेवलप हुआ, खेती भी अच्छी हो गई, उसके सारे कारण से सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी अच्छी होने लग गई, तो ये सब हुआ। अब फीचर्स ऑफ सिविलाइजेशन की ये जो सिविलाइजेशन थी वो कैसी थी इसके बारे में हम थोड़ी सी चर्चा कर देते हैं। इसमें से बहुत सारे पॉइंट्स यदि आप एक एक वर्ड भी एक की वर्ड याद रख लेंगे तो आपको मेंस में हंड्रेड परसेंट काम आने वाले हैं, आप कहीं भी उसको यूज़ कर सकते हैं। मैंने भी अपने मेंस के एग्जाम में यूज़ किया था। सबसे पहले इंडिजीनस थी, ऑब्वियसली इसके बारे में हमने देख ही लिया है कि लोग यहीं के थे और चालकोलिथिक फेस और मेहरगढ़ वगैरह से निकल करके धीरे धीरे डेवलप हुआ। अर्बन सिविलाइजेशन थी, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. हमको याद रखना है कि दुनिया मतलब इंडिया के धरती पे सबसे पहला अर्बनाइजेशन जो हुआ वो इस समय हुआ, उसके बाद में दूसरा महाजनपद के टाइम पे हुआ और तीसरा फिर अकबर के काल में हुआ, लेकिन ये सबसे पहला अर्बनाइजेशन था। और प्रेजेंस ऑफ अर्बन इंस्टीट्यूशंस, बहुत सारे अर्बन, ऑब्वियसली जब अर्बनाइजेशन है तो आज के ज़माने में जैसे इंस्टीट्यूशंस हैं वो उस टाइम भी पाए जाते थे। जैसे एक सिटाडल मिला है तो पता चलता है कि कोई एक वहाँ पर अथॉरिटी, पब्लिक अथॉरिटी रही होगी जो बाकी लोगों को जो नीचे लोअर सिटी में रहते थे उनको शायद एडमिनिस्टर करती होगी। लिटरेट रहे हैं लोग, क्यों कैसे पता चला हमको? स्क्रिप्ट फॉर्म मिली है इसलिए, भले ही हम डिसाइफर नहीं कर पाए। इवॉल्व सोसाइटी थी, इवॉल्व सोसाइटी कैसे पता चलता है? क्योंकि बहुत सारे मीन्स ऑफ एंटरटेनमेंट मतलब मज़े करने के <laughs> बहुत सारे साधन हमको मिले हैं, जैसे कि खेल हैं भाई खेलते होंगे, एक बुलक कार्ट मिली है तो भाई चलाने के लिए चेस भी मिला है हमको। तो इस तरह से हम पता लगा सकते हैं कि भाई इवॉल्व्ड थी सोसाइटी। यूटिलिटेरियन आउटलुक था। यूटिलिटेरियन मतलब होता है कि जो भी चीज़ काम की है, यूटिलिटी की है, उसको वो ज़्यादा तवज्जो देते थे। तो हम कोई भी एक बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्ट्रक्चर तो नहीं पाते हैं, लेकिन जो भी हमने पूरी सिटी का डेवलपमेंट पाया है, जैसे लोअर सिटाडल मतलब सिटाडल, फिर lower city, great bath, storage for the granaries, इस तरह की जितनी भी चीज़ें हमको मिली हैं, या फिर कुएँ बने हुए हैं या फिर हाईवेज़ बने हुए हैं, इस तरह से हमको पता चलता है कि वो लोग यूटिलिटी में विश्वास रखते थे। मटेरियलिस्टिक आउटलुक था, क्यों? क्योंकि ट्रेड और कॉमर्स बहुत फ्लोरिश हुआ है।
जब हमको सील्स मिल रही हैं, जब हमको पता चल रहा है कि सी ट्रेड भी वहाँ एग्जिस्ट करता था, तो मत ज़रूरी वहाँ का ट्रेड एंड कॉमर्स। और ऑब्वियसली खेती के दम पे कोई भी सिटी नहीं खड़ी हो सकती है, सिर्फ गांव खड़ा हो सकता है। खे-, सिटी खड़ी करने के लिए आपको सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में फ्लरिश करना ही पड़ेगा। एक्सटेंसिव एरिया कवर्ड किया कितना हमने वो देख ही रखा है। एडवांस्ड वाटर मैनेजमेंट सिस्टम, ये हमारे हिस्ट्री ऑप्शनल में एक बार क्वेश्चन आ चुका है और कई बार देखा गया है पुराने हिस्ट्री ऑप्शनल के क्वेश्चन ही धीरे धीरे जीएस में आने लगते हैं। तो सीधी बात है कि एडवांस वाटर मैनेजमेंट सिस्टम कैसे था, क्योंकि डेफिकेशन ओपन में नहीं होता था, पूरा ड्रेनेज सिस्टम बहुत अच्छे से बना हुआ था, वेल लगे हुए थे, फिर ग्रेट बाथ का वहाँ पे। तो इस तरह से आप चार पाँच पॉइंट लिख करके इसको भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। मल्टी क्लास था, multi class in the sense artisans, craftsman, traders, merchant, अलग अलग तरह के लोग वहाँ पर है। मल्टी क्लास का मतलब ये नहीं कि वर्ण सिस्टम वहाँ पर था, बल्कि अलग अलग तरह के लोग वहाँ पर थे। मल्टी एथनिक था, द्रविडियन, प्रोटो ऑस्ट्रेलॉइड, इन सबके स्केल्टन्स वहाँ पर मिले हैं। आयरन नहीं था ऑब्वियसली, लेकिन ब्रॉन्ज एज थी, chalcolithic पीरियड का प्रभाव इस पर देखा जाता है। सेंट्रलाइज्ड एडमिनिस्ट्रेशन सिस्टम था, कैसे पता चलता है? क्योंकि यूनिफॉर्म टाउन प्लानिंग है, इसका मतलब कोई ना कोई बंदा होना चाहिए जो ये सारा काम करे। जैसे कि आप भी UPSC में आकर के एक एडमिनिस्ट्रेशन बनाएंगे तो उसी तरह का कोई IAS उस टाइम भी रहा होगा। ब्रिक साइज एक जैसी मिलती है जिनसे घर बने हैं, standard for weights and measures भी लगभग कॉमन है, तो पता चलता है भाई कुछ ना कुछ तो एक बीच में सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी होनी चाहिए। तो इस तरह से हमने इसमें पूरे फीचर्स और कैसे थ्योरी ऑफ ओरिजिन्स अलग-अलग तरीके से बताई गई है वो देखा। अब आगे के लेसन में हम और भी एस्पेक्ट्स कवर करने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद, जय हिंद। नमस्ते आप सभी को। पहले लेसन में हम हड़प्पा सिविलाइजेशन के बारे में, उसका उदय कैसे हुआ, उसका एक्सटेंट कितना है और उसके क्या-क्या मुख्य फीचर्स हैं जिससे आप पूरा डिड्यूस कर सकते हैं आगे भी, उतना हमने देखा। लेकिन अब और भी जो एस्पेक्ट्स हैं, मैं राजनीतिक तरीके से, सामाजिक तरीके से, आर्थिक तरीके से, economic, social, political, science and technology, इन सब के बारे में हम इस चैप्टर में, इस लेसन में डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं हमेशा, कभी भी, कहीं भी, ताकि जो फ्री एजुकेशन है वो आगे तक लोगों तक पहुंचाई जा सके। <laughs> ये, ये वाली जो फ़ोटो है आप देख सकते हैं, ये UPSC का जब मैंने इंटरव्यू दिया था उस समय की है, और भले ही खुश लग रहा हूँ लेकिन इंटरव्यू बहुत ज़्यादा बिगड़ा था। ट्रांसक्रिप्ट अवेलेबल है, आप कभी पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। बाकी बात इतनी सी है कि हाँ, कभी भी आपके साथ कुछ भी हो सकता है। इंटरव्यू में मैं बहुत ज़्यादा श्योर था कि मेरा अच्छा ही जाता है यार, अच्छा ही होगा, लेकिन वहीं पे धोखा हुआ जहाँ पे आप एकदम सबसे ज़्यादा स्ट्रांग थे। खैर, काम की बात पे आते हैं। पॉलिटिकल लाइफ, पॉलिटिकल लाइफ के बारे में एग्जैक्ट हमको नहीं पता है, लेकिन ऐसा लगता है कि वो किसी एक सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी ने उसको गवर्न किया होगा। सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी ने गवर्न किया होगा, इस ऐसा लगने के कारण क्या है कि भाई हमको प्रॉपर टाउन प्लानिंग मिलती है, भाई बीच में एक सिटाडल है, फिर लोअर टाउन है, जैसे कि हड़प्पा मोहनजोदड़ो में है, तो भाई ऊपर यदि कोई है तो हो सकता है वहाँ पर कोई रहता हो, तो इसलिए लगता है कि सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी होगी। वाइड परपेंडिकुलर रोड्स बने हुए हैं, तो इतना सब सोच समझ के किसने बनवाया होगा, तो कोई अथॉरिटी होनी चाहिए। फिर वेल्स और प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम भी वहाँ पर मिलता है, और साथ ही साथ स्टैंडर्ड वेट्स एंड मेजर्स हर जगह यूज़ हुए हैं। मतलब आप यदि कालीबंगन में जाते हैं तो भी हड़प्पा में रहते हैं, मोहनजोदड़ो में जाते हैं, हर जगह लगभग एक ही तरह के वेट्स और मेजर्स का यूज़ हुआ है। तो इस तरह लगता है कि there must be some centralise authority. हालांकि कोई भी प्रॉपर एविडेंस हमको नहीं मिले हैं, तो कुछ हिस्टोरियंस कहते हैं कि सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी सेक्युलर नहीं थी, वहाँ पे कोई प्रीस्ट था, पुजारी टाइप का कोई व्यक्ति होता होगा जो इन सब चीज़ों को हेड करता था, और ग्रेट बाथ में भी सब त्यौहार मनाने के समय में स्नान करने आते रहे होंगे। तो खैर इस तरह से बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हम इतना तो कह सकते हैं कि सम सेंट्रलाइज्ड अथॉरिटी वहाँ पर थी। मूविंग अहेड, इकोनॉमिक लाइफ, आर्थिक समस्याएं क्या थी, तो आर्थिक लाइफ, आर्थिक एस्पेक्ट्स कभी भी पूछे जाएं तो आप हमेशा उसको दो तीन भागों में डिवाइड कर सकते हैं कि सबसे पहले जो प्राइमरी एक्टिविटीज़ है उनके बारे में लिखिए, फिर सेकेंडरी एक्टिविटीज़ हैं फिर उसकी उसके बारे में लिखिए, फिर तीसरे नंबर पर ट्रेड एंड कॉमर्स किस तरह का था उसके बारे में लिखिए। इन तीन भागों में आप डिवाइड करेंगे तो एक अच्छा स्ट्रक्चर भी बन जाएगा और आपको भी याद करने में, माइंड मैप बनाने में आसानी होगी। तो वैसे ही मैंने भी यहाँ कोशिश की है लिखने की कि प्राइमरी एक्टिविटीज़ में ऑब्वियसली जब शहरीकरण हो चुका है, अर्बनाइजेशन है, तो इसका मतलब एग्रीकल्चर तो सरप्लस ही रहा होगा, क्योंकि जब एग्रीकल्चर सरप्लस होता है तब खेती में लगे हुए कुछ लोग वहाँ से निकल करके अन्य कामों में जुड़ते हैं। जब अन्य कामों में जुड़ते हैं तो एक बहुत बड़े लोग, बहुत सारे लोग एक साथ रहना शुरू कर देते हैं और तब शहरीकरण होता है। तो एग्रीकल्चर का सरप्लस था, हमको कैसे पता चलता है कि भाई ग्रीन स्टोरेज था मोहनजोदड़ो में, आसपास के गाँवों से लेकर के अनाज आया था, आज लाया जाता था मोहनजोदड़ो में और वहाँ पर उसको रखा जाता था। ऐसे ही हड़प्पा में भी होता था। सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी इसी के कारण फ्लरिश हुई, जैसे मैंने आपको अभी बताया ही है। क्रॉप रोटेशन के बारे में वो लोग जानते थे और साथ ही साथ मल्टीपल क्रॉपिंग पैटर्न, मतलब एक साथ इतने लैंड में ये उगाना है, इतने लैंड में ये उगाना है, मल्टीपल एक साथ क्रॉपिंग करनी है, उतनी समझ भी उस समय लोगों में थी। और इसीलिए हड़प्पा को हम कई मायनों में आदर्श भी मानते हैं सभ्यता को कि भाई तीन हज़ार साल पहले वो हो गया जो हम आज भी नहीं दे पा रहे। जैसे वाटर मैनेज, ये क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि हमेशा एक दूसरे से कनेक्ट करने की बात आती है, तो यदि ऐसा पूछा जाए कि ऐसा क्या है जो हम आज भी नहीं कर पा रहे हैं, तो आप अवश्य बता सकते हैं कि वाटर मैनेजमेंट सिस्टम है, आज भी हमारे यहाँ ओपन डेफिकेशन चलता है, लेकिन उस समय एकदम बहुत गज़ब का सिस्टम उन लोगों ने डेवलप किया था। ऐसे और भी चीज़ें हैं जो आप सोच सकते हैं, नहीं तो कमेंट सेक्शन में पूछिए।
तो मैं भी आपको कुछ एक पॉइंट्स बता सकता हूँ। डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स, जानवरों को पाला करते थे। आगे बढ़ते हैं सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, तो उसमें सबसे पहले आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स, उसमें बहुत सारी चीज़ें हमको मिली है। सील्स मिली हैं जिससे ट्रेड का पता चलता है, टॉयज़ मिले हैं जिससे एंटरटेनमेंट का पता चलता है, पॉटरी मिली है मतलब मृदु भांड मिले हैं जिससे स्टोरेज रखते थे इसका पता चलता है, बीड्स मिले हैं अलग अलग तरीके के मनके मिले हैं जिससे ऑर्नामेंटेशन का पता चलता है, टेराकोटा मिला है, टेराकोटा से हमको बहुत सारे फिगर्स अलग अलग बने हैं उसका पता चलता है। जैसे एक मदर गॉडेस है, मदर गॉडेस की आकृति से पता चलता है कि हाँ उस समय हो सकता है लोग जो मातृसत्तात्मक है उस छवि की पूजा करते रहे होंगे, और इस तरह की इंडस्ट्रीज़ पूरी डेवलप थी। आगे ब्रिक मैन्युफैक्चरिंग थी, इससे हाउस मेकिंग का पता चलता है। मेटलर्जी थी, मेटलर्जी में बहुत सारे मेटल यूज़ किए उन्होंने, कॉपर गोल्ड्स सब लिख दो, बस आपको बस इतना ध्यान रखना है कि उस टाइम पे आयरन नहीं था, that's it. Trade and commerce के बारे में आप देखते हैं तो बार्टर सिस्टम टाइप का था कि आप अनाज ले जाओ उसके बदले में शहर के लोग कुछ भी गुड्स दे देते थे। सील्स थी, ऑथेंटिकेशन का पता चलता था ताकि, लेकिन सील्स इंटरनल ट्रेड में यूज़ नहीं होती थी, सिर्फ एक्सटर्नल ट्रेड के लिए ही मेनली उसको यूज़ किया जाता था। एक्सटर्नल ट्रेड फिर कैसे होता था? लैंड के थ्रू होता था, सी के थ्रू होता था। लैंड के थ्रू कैसे होता था? तो अफगानिस्तान से जाते थे तो बीच में एक शोरतुगई पड़ता है, शोरतुगई से फिर आगे वो जाता था, और सी से जाते थे तो फिर लोथल से होता हुआ, गुजरात में है लोथल, वहाँ से होता हुआ फिर वो आगे जाता था। Balance of external trade was favourable, ये बहुत अच्छी बात है हमारे लिए कि जो एक्सटर्नल ट्रेड का हमारा बैलेंस था वो फेवरेबल था, मतलब हम एक्सपोर्ट ज़्यादा करते थे और इम्पोर्ट कम करते थे। तो ये भी एक चीज़ है जो हम आज के लिए सीख सकते हैं, हमारा अभी सरप्लस में नहीं है, डेफिसिट में चलते हैं, तो ये भी हम फेवरेबल बनाने के लिए उनसे सीख सकते हैं कि भाई उस ज़माने में हम इतने एडवांस्ड थे। आगे हमारे मेसोपोटामिया के साथ कनेक्शंस थे। कॉपर कहाँ से आता था? तो खेतड़ी माइंस, आज भी बहुत ज़्यादा तो नहीं है वहाँ पर, लेकिन आज भी खेतड़ी माइंस जो राजस्थान में, वहाँ से कॉपर आता है। गोल्ड कहाँ से आता था? कोलार माइंस जो कर्नाटक है वहाँ से। बड़ा सरल है याद रखना, क्योंकि आप ये सरल है, दो चार पॉइंट याद रख दिए तो और आप मेंस में लिखा है तो बहुत ही अच्छा रहता है। टिम्बर कहाँ से आता था? मांडा से आता था, और मांडा में चेनाब बहती थी तो बोलते कि उसमें डाल दिए जाते थे और वहाँ से बह करके फिर वो आगे आते थे। सामाजिक लाइफ परिस्थितियाँ कैसी थी? मदर गॉडेस है जिससे पता चलता है कि स्टेटस ऑफ विमेन। हमेशा सामाजिक लाइफ की बात हो तो आपको दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है, विमेन के बारे में, अ, लोगों की क्लास कैसी थी, मतलब वर्ण सिस्टम था या नहीं था, फिर एजुकेशन के बारे में। इस तरह से दो तीन बारों में आप, मतलब, अ, टॉपिक्स के बारे में आपने बात कर दी तो काम हो जाता था। तो सबसे पहले विमेन के बारे में मदर गॉडेस से पता चलता है कि स्टेटस बहुत हाई था। मल्टी क्लास थी, मल्टी क्लास का ये मतलब नहीं कि वर्ण, लेकिन आर्टिसंस, क्राफ्ट्समैन, फार्मर्स, बहुत सारे लोग पाए जाते थे। यूटिलिटेरियन था, ये हमने पिछले लेसन में देखा ही, और मटेरियलिस्टिक थे क्योंकि ट्रेड एंड कॉमर्स बहुत अच्छा था।
बहुत सारे बीड्स और ऑर्नामेंट्स पाए गए हैं। इससे एक चीज़ पता चलती है, इनइक्वालिटी। ये कैसे पता चलती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि प्रीशियस स्टोन से यदि बना है तो वो लगता है कि वो लोग रिच रहे होंगे, और नॉर्मल कॉमन ग्लासेस वगैरह से बना है तो लगता है कि वो लोग पुअर रहे होंगे। तो बीड्स जो स्केल्टन के साथ में या ऑर्नामेंट्स मिले हैं उससे पता चलता है कि कौन लोग रिच रहे हैं या कौन लोग पुअर रहे हैं। लिटरेट क्लास ऑब्वियसली वहाँ पर थी क्योंकि हमको स्क्रिप्ट मिली है। इसके अलावा ज़्यादा सोसाइटी के बारे में हम ज़्यादा डिपिक्ट नहीं कर पाए हैं। Finally science and technology. Science and technology के बारे में यदि पूछा जाए तो आप बता सकते हैं कि बहुत सारे मेटल्स यूज़ किए जाते थे। हमने कुछ स्लाइड्स पहले ही देखा है कि मेटलर्जी डेवलप्ड थी, बस आयरन का यूज़ नहीं होता था, ये आपको ध्यान रखना है इवन फॉर प्री। फिर टेक्सटाइल्स भी बहुत अच्छे वहाँ पर फ्लोरिश होते थे। ये कैसे पता चला है? क्योंकि हमको एक कॉटन पीस मिला है बुना हुआ मोहनजोदड़ो से, जिससे पता चलता है कि टेक्सटाइल्स का भी बहुत अच्छा वहाँ पर यूज़ होता था। ड्रेनेज सिस्टम तो बेस्ट है ही, इसके बारे में तो कुछ कहा ही नहीं जा सकता है। स्टैंडर्ड वेट एंड मेजर्स, एक ही तरह के बाट यदि पाए जाते हैं तो मतलब कितना अच्छा है। मेजर्स हर जगह अलग अलग, एक अलग अलग जगह होते हुए भी एक ही तरह के ये सब पाए जाते थे। सिटी ईस्ट टू वेस्ट इस तरह से ले की गई थी ताकि जब सनराइज़ हो सनसेट तक लेकर के पूरी ज़्यादा से ज़्यादा सनलाइट को यूज़ किया जा सके। यदि इस तरह होता तो सनलाइट यहाँ से यहाँ जाती तो इतने समय में और इतने समय में कोई काम नहीं आता। तो मोस्ट ऑफ द सनलाइट का यूज़ करने के लिए मतलब इतना दिमाग उन्होंने लगाया कि किस तरह से हम यूज़ कर सकें, उसी तरह से फिर सिटी का डेवलपमेंट किया। तो ये साइंस एंड टेक्नोलॉजी। आगे अगले लेसन में हम हड़प्पा के बारे में थोड़ा सा और देखेंगे, फिर हड़प्पा हमारा लगभग समाप्त हो जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद। नमस्ते आप सभी को। हड़प्पा सिविलाइजेशन में हमने कैसे उसका ओरिजिन हुआ और political aspects, social aspects, science and technology और इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स को अभी तक के लेसन में देखा है। इस जो ये जो पार्ट थ्री है इसमें हम रिलीजियस एस्पेक्ट्स जो हमारा छूट गया है और उसके अलावा हड़प्पा सिविलाइजेशन का डिक्लाइन क्या कैसे हुआ उसके बारे में देखेंगे। साथ ही साथ ऐसी क्या चीज़ें थी जो हड़प्पा सिविलाइजेशन के ख़त्म होने के बावजूद भी आगे बढ़ती रहीं। इस तरह का एक क्वेश्चन पिछली बार के मेंस में भी पूछा जा चुका है और ये आपको सिर्फ हिंट देने के लिए है कि इस तरह के यदि क्वेश्चन आते हैं तो यदि आपके दिमाग में कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स पूरी सिविलाइजेशन के क्लियर हैं तो आप कोई भी क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। मतलब ये पढ़ने के बाद में आपके दिमाग में हड़प्पा और मोहनजोदड़ो चलना चाहिए। जैसे आशुतोष गोवारिकर ने मूवी बनाई है, वैसे ही आपके दिमाग में भी उतनी ही ज़ोरदार तरीके से चलना चाहिए। खैर आगे बढ़ते हैं। आप कभी भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, नो डाउट अबाउट that. आप शेयर भी कीजिए, रिकमेंड भी कीजिए, रिव्यू भी कीजिए, हर चीज़ कीजिए, ताकि ये जो हिंदी वाले लेसन्स हैं ज़्यादा तक ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें। खैर आगे बढ़ते हैं।
रिलीजियस लाइफ, धार्मिक एस्पेक्ट्स के बारे में हमें ज़्यादा नहीं पता है, लेकिन फिर भी इतना ज़रूर पता है कि वो नेचर वर्शिप करते थे, प्रकृति की पूजा करते थे, जिसमें वाटर, फायर, पीपल, इन सब की वो पूजा किया करते थे। और ये आगे भी इवन आज तक भी चलता आ रहा है कि हम जल की, अग्नि की और पीपल के पेड़ की पूजा करते हैं। एनिमल की वर्शिप करते थे क्योंकि हमको एक बुल की सील मिली है जिससे लगता है कि वो एनिमल की वर्शिप करते थे। भगवान में, गॉड्स एंड गॉडेसेस में वो विश्वास रखते थे ऑब्वियसली, क्योंकि कई फीमेल फिगराइंस हमको मिली हैं, महिलाओं की मूर्तियाँ मिली हैं। एक मदर गॉडेस की मूर्ति तो बहुत ही फेमस भी है, और एक सील मिली है जिस पे एक परशुराम की तरह की एक आकृति मिली है, जिसे कहा जा सकता है कि प्रोटो शिवा, शिवा नहीं लेकिन उसके पहले उसी तरह की कोई आकृति रही होगी, तो वो गॉड की भी पूजा करते हैं, करते रहे होंगे। इसी तरह से वो एमुलेट्स में भी बिलीव करते थे, मतलब ताबीज़ में बिलीव करते थे, क्योंकि इस तरह की चीज़ें मिली हैं। और कुछ फिगर्स ऐसे हैं, मतलब कुछ मूर्तियाँ ऐसी हैं जिन पर काले तरह के काले मार्क्स मिले हैं। इससे लगता है कि वो उस, उनके सामने कुछ आरती तरह की कुछ की गई होगी, जिसके कारण धुएं से वो मार्क्स वहाँ पर रह गए हैं, तो लगता है कि आरती भी वो करते होंगे। लेकिन कोई भी पब्लिक एनवायरनमेंट में कोई भी मंदिर नहीं मिला है, कोई भी ऐसी जगह नहीं मिली है जहाँ ऐसा लगे कि यहाँ पर लोग आकर के आरती वगैरह कुछ करते होंगे। तो इसलिए लगता है कि वो most of the time private affair ये था, लोग अपने अपने घरों में ही अपने हिसाब से ही पूजा करते थे। बरियल प्रैक्टिस उनकी बहुत तरीके से डिफाइंड थी, वो शहर से दूर चीज़ों मतलब शवों को दफनाया करते थे और वो पूरी उनकी मृत्यु के बाद में भी लाइफ मानने की बिलीफ को पुख्ता करते हैं। खैर बरियल प्रैक्टिस के बारे में एक दो चीज़ें और देख लेते हैं, क्योंकि यदि इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप उसको आंसर कर पाएंगे। Located away from the habitation area, मतलब दूर होते थे जहाँ पर वो रहते थे। इससे पता चलता है कि उनके अंदर कितना सिविक सेंस था। हम जहाँ रहते हैं वहीं गंदगी कर देते हैं या ऐसी चीज़ें छोड़ देते हैं जो डिकम्पोज ना हों, गंदगी फैलाएं। तो हम सोच सकते हैं कि तीन चार हज़ार पहले हमारे जो पूर्वज थे उनमें कितना ज़्यादा सिविक सेंस था। बहुत सारे तरीके की बरियल प्रैक्टिस होती थी, सीधे ही दफना देते थे, कई बार जलाते थे, फिर उसके बाद में उनके जो एशेस थे उनको घड़े में बंद करके दफनाते थे, कई बार हाफ बरियल मतलब कि आधा जलाने के बाद में उनको दफनाया जाता था। इस तरह से बहुत तरीके की प्रैक्टिसेस फॉलो की जाती थी। ये जो बरियल प्रैक्टिस है ये ये भी बताता है अमीर और गरीब में किस तरह का अंतर है, क्योंकि कुछ कब्रों के अंदर हमको गहने मिले हैं बहुत प्रीशियस महंगे, लेकिन कुछ के अंदर हमको इस तरह के ऑर्नामेंट्स मिले हैं जो बहुत कॉमन पाए जाते हैं। तो इससे पता चलता है कि वो लोग अमीर रहे होंगे और वो लोग दूसरे लोग गरीब रहे होंगे। खैर आप देख लीजिए कि एक ही चीज़ है और इससे हमारे हिस्टोरियन ने कितनी कितनी इधर उधर दिमाग लगा करके चीज़ें पता की हैं। तो ये सारा डिडक्शन है, अजम्पशन है, हो सकता कुछ चीज़ें गलत हो जाएं, वो आगे जा करके गलत कोई प्रूफ कर दे, लेकिन अभी तक आप सोचिए कि दिमाग लगा करके उन्होंने कैसे हमारे सामने ये सारी चीज़ें रखी हैं, हमारे पूर्वजों के बारे में बताया है।
अब, अब इसमें आपको पता चलेगा कि जब एक सिविलाइजेशन का डिक्लाइन हुआ तो डिक्लाइन के पीछे कितनी थ्योरीज हैं। कोई हिस्टोरियन कुछ और कहता है, कोई कुछ और कहता है। खैर हमको लड़ाई नहीं करनी है, लेकिन हर के बारे में हमको समझ में आना चाहिए ताकि हम उनके बारे में लिख सकें। आफ्टर ऑल हमको तो यूपीएससी निकालने से मतलब है, साथ में नॉलेज होना ही चाहिए ऑब्वियसली। नॉलेज कहीं भी वेस्ट नहीं जाता है, भले यूपीएससी निकले ना निकले, नॉलेज हमेशा हमारे साथ रहेगा। तो पहली थ्योरी, खैर तो ऐसा कुछ लोग कहते हैं कि फॉरेन इन्वेजन हुआ। फॉरेन इन्वेजन मतलब आर्य जो थे वो आए मिडिल ईस्ट वाले रीजन से और यहाँ पर आकर के हमला हुआ, जिसके कारण से ये सिविलाइजेशन ख़त्म हो गई। कैसे? ऋग्वेद से पता चलता है। ऋग्वेद में इंद्र को पुरंदर बोला है। पुर मतलब होता है एक शहर और पुरंदर मतलब होता है उस शहर को डिस्ट्रॉय करने वाला। तो उसके हिसाब से इंद्र को पुरंदर बोलने का मतलब है कि वो एक ऐसा भगवान था जिसने ईविल स्पिरिट्स जो थी उनके शहरों को पूरा का पूरा डिस्ट्रॉय कर दिया था। साथ ही साथ वैदिक आर्यंस जो थे, लेकिन अब इस तरह के चीज़ों को इस तरह प्रूव इसलिए नहीं माना जा सकता क्योंकि जो वैदिक आर्यंस थे वो 1500 बीसी में एंटर किए हैं इंडिया में, और जो सिविलाइजेशन है प्रॉपर सिविलाइजेशन वो तो 1750 बीसी में ही डिक्लाइन हो चुकी थी। तो ये 250 वर्ष का गैप है, इसलिए लगता है कि नहीं, ये वाली थ्योरी पूरी तरह से सही नहीं होनी चाहिए। कुछ और थ्योरी भी हैं, कुछ कहते हैं कि फ्लड के कारण से क्या था, मतलब मोहनजोदड़ो जो है वो सेवन टाइम्स फ्लड से टकराया था। कैसे पता चलता है? क्योंकि सेवन लेयर्स पे हमको एक्सकेवेशन हुए हैं, खुदाई हुई है, इसलिए लगता है कि फ्लड से हो गया होगा। लेकिन ये तो एक ही शहर की बात है, इससे हम पूरे सिविलाइजेशन के डिक्लाइन का नहीं कहा जा सकता है। कुछ कहते हैं कि जो नदी थी उसके कोर्स के चेंज होने के कारण से जो ये सारी थ्योरी सिविलाइजेशन का डिक्लाइन हुआ है। हाकड़ा घग्गर एक नदी है, उसका एविडेंस कालीबंगन पे पाया गया है कि किस तरह से उसने कालीबंगन को पूरा तबाह कर दिया था कोर्स ऑफ रिवर चेंज होने के कारण। लेकिन फिर ये एक ही शहर की बात है, इसको पूरा जनरलाइज नहीं किया जा सकता। तो फाइनली सच्चाई क्या है? सच्चाई ये है कि एक फैक्टर ने काम नहीं किया है, बहुत सारे फैक्टर थे इस सब के पीछे, जैसे कि इकोलॉजिकल इम्बेलेंस उस समय हुआ, कैसे एग्रीकल्चर सरप्लस कम हो गया जिसके कारण से आगे की सारी चीज़ें इफेक्ट होती रही, सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कम हो गई, शहर के में रहने के लिए लोगों के पास खाना नहीं हुआ तो धीरे धीरे लोग गाँवों की तरफ शिफ्ट होने लग गए, फ्लडिंग हुई, इनंडेशन हुआ, अर्थक्वेक भी के भी हमको सबूत मिलते हैं, और change in course of river, ये तो हुआ, ये सारी चीज़ें मिली, इसके कारण भी डिक्लाइन हुआ। फिर जो सिविलाइजेशन थी वो टाइम के साथ में इवॉल्व नहीं हो पाई, क्योंकि मेसोपोटामिया उनका कंटेम्प्रेरी था, लेकिन फिर भी उनसे वो बहुत सारी सुपीरियर टेक्नोलॉजी सीख नहीं पाए। तो जब आप इवॉल्व नहीं होंगे, अपने अंदर चेंजेस नहीं लाएंगे, तो ऑब्वियसली डार्विन की तरह जो उन्होंने सिद्धांत दिया है कि आप डूबते ही जाएंगे।
खैर, लेकिन ये जो डिक्लाइन था ये सिर्फ अर्बन फेज का डिक्लाइन था, अर्बनाइजेशन का डिक्लाइन था। जो सिविलाइजेशन थी यदि गाँवों में देखा जाए तो वो तो गुजरात और महाराष्ट्र के कोस्टल रीजन में लगभग 1300 बीसी तक सस्टेन की है। 1750 बीसी में मेन पूरा डिक्लाइन हो गया और 1300 बीसी तक फाइनल डिक्लाइन उसका कहा जा सकता है। खैर, क्या-क्या चीज़ें आगे रही सिविलाइजेशन डिक्लाइन होने के बाद में भी, ये बहुत सरल है, हम इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं, तो जल्दी जल्दी देखेंगे। रिलीजन में नेचर वर्शिप आगे गया, अम्यूलेट्स आज भी यूज़ होते हैं, प्रोटो शिवा और फेलस वर्शिप, मतलब कि लिंग की जो वर्शिप होती है, पूजा होती है, वो आज भी चलती है। सोशल लाइफ में क्या क्या चीज़ें आगे गई, मल्टी क्लासेस, मल्टी क्लास आज भी हमारे यहाँ है कि कोई आर्टिसन है, कोई क्राफ्टमैन है, कोई क्या है, कोई ट्रेडर है, कोई मर्चेंट है। मल्टी एथनिक आज भी द्राविडियन, प्रोटो एस्ट्रोलॉइड्स, अलग अलग तरीके के लोग रहते हैं, तो ये आगे तक कंटिन्यू हुई। वैदिक एज इसके बाद आएगी जिसके बारे में हम पढ़ेंगे, वहाँ पे ये सारी चीज़ें continue. Economic life, knowledge of agriculture आगे तक गया, आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स आगे तक गए, इवन मगध का मतलब हर जगह ही इनका यूज़ हुआ है। ट्रेड एंड कॉमर्स कुछ कुछ चेंजेस के कारण, कुछ कुछ चेंजेस को छोड़ दें तो ट्रेड एंड कॉमर्स भी एज अ होल हमेशा आगे बढ़ा ही है। फिलोसफी क्या आगे आई है, concept of life after death, मतलब कि डेथ के बाद में भी लाइफ है, और स्वर्ग और मोग, स्वर्ग और नरक का कंसेप्ट ये भी आगे तक रहा, क्योंकि आगे भी वैदिक पीरियड में भी और उसके आगे भी बरियल प्रैक्टिसेस रही हैं। साइंस में क्या क्या आगे बढ़ा, तांबा बनाने की प्रक्रिया, वेट्स एंड मेजर्स वैदिक काल में थोड़ा सा कम हो गए, लेकिन महाजनपद पीरियड में फिर से वो बहुत ज़्यादा उनका यूज़ होने लगा। और जो पेंटिंग्स में कलर यूज़ होते थे, नेचुरल कलर्स, उनका कंटिन्यूटी आगे भी रही। किस तरह के क्वेश्चन अब ये जो हमने पूरे तीनों लेसन देखे हैं उसमें से पूछे जा सकते हैं कि अर्बनाइजेशन को आप कंपेयर करके बताइए, आज की अर्बनाइजेशन, उस समय की अर्बनाइजेशन, हड़प्पा की अर्बनाइजेशन और अकबर के समय की अर्बनाइजेशन, मतलब कुछ भी कंपेयर करने को बोल सकते हैं, तो आपको अर्बनाइजेशन के फीचर सारे याद होने चाहिए। क्या क्या लेसन हम लर्न कर सकते हैं, तो ड्रेनेज सिस्टम वगैरह वगैरह, secular system, utilitarian, materialistic, trade and commerce, ये आप सारी चीज़ें, सरप्लस, ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं। विलेज लाइफ ड्यूरिंग सिविलाइजेशन कैसी थी वो आपको पता ही है कि एग्रीकल्चर सरप्लस था, वहाँ से वहाँ करके स्टोरेज होता था, और इसका इम्पैक्ट ही ये था कि जिसके हमेशा विलेज के कारण ही शहर टिक पाते हैं, विलेज ख़त्म तो शहर भी ख़त्म हो जाते हैं। Draw civilization on the basis of sources found, तो सोर्सेज क्या हैं, बहुत सारे हैं, पता है आपको, टॉयज़ पता है, लिपस्टिक मिली है, मदर गॉडेस मिली है, बुल मिले हैं, प्रोटो शिवा मिला है, ग्रेट बाथ मिला है, पोर्ट मिला है, मतलब इतना सारा बना करके आप लिख सकते हैं जिसका कोई जवाब नहीं है। आप बाकी मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछिए। थैंक यू, जय हिंद। आप सभी को नमस्ते। ये इस वाले लेसन में हम चालकोलिथिक और मेगालिथिक पीरियड के बारे में पढ़ेंगे।
ये दोनों पीरियड लगभग कौन सी एज में थे, पीरियड क्या था वो अभी हम आगे की स्लाइड्स में देखेंगे, लेकिन हड़प्पा सिविलाइजेशन के आसपास के टाइम पर ये पीरियड था और मेगालिथिक पीरियड जो था वो साउथ में ज़्यादा फ्लरिश हुआ है, वहाँ पर इसका ज़्यादा विकास हुआ है। तो दोनों के बारे में हम देखेंगे। मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से और प्रीलिम्स दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से ये वाले टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैंने इन्हें बहुत कम स्लाइड्स में समेटने की कोशिश की है, जस्ट टू मेक श्योर कि हम कुछ भी स्किप ना करें और गलती से बाय चांस यदि आ जाता है तो आप दो तीन पॉइंट्स भी यदि आपको याद होंगे तो आप इसका आंसर लिख पाएंगे। इसलिए बहुत जल्दी से हम शॉर्ट में ये दोनों पीरियड्स को कवर करेंगे और इसीलिए दोनों पीरियड को एक ही लेसन में मैंने कवर करने की कोशिश की है। आप हमेशा कभी भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और साथ ही आप रिव्यू, शेयर, कमेंट कीजिए इन लेसन्स को, ताकि जो हिंदी वाले लेसन्स हैं ये बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें। खैर शुरू करते हैं। chalcolithic पीरियड मतलब कि कॉपर प्लस स्टोन, लिथिक मतलब होता है स्टोन। तो जब हम पैलियोलिथिक, नियोलिथिक, मेगालिथिक एज पढ़ रहे थे तो वो स्टोन एज के बारे में था। चालको मतलब कॉपर और लिथिक स्टोन, तो कॉपर और स्टोन को मिला करके जो एज थी, तो स्पेशली जहाँ पर तांबे का ज़्यादा यूज़ होना प्रारंभ हो गया था वो पीरियड ये कहलाता है। स्पेसिफिकली तो हम कभी भी किसी पीरियड को डिफाइन नहीं कर पाएंगे, लेकिन हम समझते हैं कि लगभग 2800 से लेकर के 700 बीसी तक ये पीरियड रहा और 2800 से ही 1500 के आसपास तक हड़प्पा सिविलाइजेशन भी रही। तो लगभग दोनों बराबर टाइम में ही चले हैं, थोड़ा बहुत इनमें अंतर रहा है। तो इंडिया के, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के जिस हिस्से में chalcolithic पीरियड डेवलप था उनको हमने लोकल कुछ कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स वेरी होने के कारण अलग अलग कल्चर्स में डिवाइड किया है। क्या हैं वो कल्चर्स? जैसे एक आहड़ कल्चर है, आहड़ कल्चर बनास रिवर पे है और उदयपुर वाला जो रीजन है उसके आसपास पाया जाता है। एक मालवा कल्चर है, मालवा कल्चर का उदाहरण है नवदा तोली और ये इंदौर खंडवा के आसपास मध्य प्रदेश में पाया जाता है। एक कायथा कल्चर है, कायथा कल्चर चंबल की एक ट्रिब्यूटरी है काली सिंध, उसकी वैली में पाया जाता है। तो ये भी आप समझ सकते हैं, लगभग एग्जैक्टली तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन धौलपुर मुरैना वाले रीजन में ये पाया जाता है। फिर एक जॉर्वे कल्चर है, जॉर्वे कल्चर दाइमाबाद में। तो दाइमाबाद आपको पता ही होगा कि हड़प्पा सिविलाइजेशन का सदर्न मोस्ट टिप था, तो उसके पास में ये कल्चर डेवलप हुआ। तो सिविलाइजेशन और पीरियड, chalcolithic पीरियड दोनों कुछ जगह पर एक साथ भी चले, इसका ये बहुत अच्छा उदाहरण है। खैर आगे बढ़ते हैं, बहुत कम पॉइंट्स हमारे पास में इसके बारे में है। तो इकोनॉमिक एस्पेक्ट्स, इकोनॉमिक आर्थिक रूप से वो कैसे थे? एग्रीकल्चर था उनके पास में और वो डोमेस्टिकेशन ऑफ एनिमल्स करते थे। साथ ही साथ उनके पास में क्रॉप रोटेशन का नॉलेज था, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और इरिगेशन भी वो करते थे, क्योंकि एक बनास रिवर की पास में है, एक काली सिंध के पास में, एक डायमाबाद, तो डायमाबाद के पास में भी गोदावरी और कोई लोकल रिवर भी बहती है। तो इस तरह से सब, और एक मालवा में है तो मालवा में भी नर्मदा ताप्ती बहने के कारण से इरिगेशन की उनको पहचान थी। खैर आगे बढ़ते हैं। रिलीजियस एस्पेक्ट्स क्या थे? फीमेल फिगर वो यूज़ करते थे, क्ले का बना हुआ, और मेल गॉड्स का बहुत रेयर इंडिकेशन है, तो इसलिए लगता है कि शायद फीमेल फिगराइन्स ही ज़्यादा यूज़ हुए होंगे। इसी की कंटेम्प्रेरी harappan civilization में भी हमने देखा था कि फीमेल फिगर का ही मदर गॉडेस वगैरह को वो यूज़ करते थे, है ना। मेल डोमिनेशन तो वैदिक एज में आया है जब ब्रह्मा विष्णु महेश का कंसेप्ट डेवलप हुआ। बरियल प्रैक्टिसेस यहाँ भी थी अलग अलग तरीके की बरियल प्रैक्टिसेस हमने हड़प्पा वाले टॉपिक में भी देखा है, तो इसलिए अभी उसको बहुत डीप में नहीं देखेंगे। टेराकोटा बुल एक ही हमको मिला है जिससे पता चलता है कि वो भी एक रिलीजियस कल्ट रहा होगा। तो हम देख सकते हैं कि बहुत सारी चेंजेस, बहुत सारी चीज़ें वही सेम टू सेम वही हैं जो हड़प्पा सिविलाइजेशन में भी हमको देखने को मिली थी। सोशल एस्पेक्ट्स क्या थे कि बहुत सारे एक बीच में बहुत बड़ा सेटलमेंट था, कुछ कुछ गाँवों में ऐसा मिला है, और उसके पास में बहुत सारे स्मॉल सेटलमेंट्स थे। तो जैसा कि आज भी आप कुछ बहुत पुराने गाँव में देखेंगे तो आपको पता चलेगा बीच में हवेली है, उसके चारों तरफ छोटे छोटे झोपड़ियाँ लगी हुई हैं। इससे पता चलता है कि एक बीच वाला जो बंदा रहा होगा वो एक पब्लिक अथॉरिटी होगा जो आसपास वालों को डोमिनेट करता होगा, और यही एक इनइक्वालिटी भी बताता है। और दूसरी कैसी तरीके से इनइक्वालिटी पता चली है, वो पता चली कब्र कब्रगाहों से, ग्रेवयार्ड से। कुछ ग्रेवयार्ड, मतलब ये तो एकदम बेसिक है और हर जगह हमको काम आया है हिस्टोरियंस को कि कब्र में से यदि किसी में से प्रीशियस ऑर्नामेंट्स मिले हैं तो वो ज़रूरी कोई अमीर व्यक्ति रहा होगा, और जहाँ से नॉर्मल कॉमन से बीड्स मन के इस तरह की चीज़ें मिली हैं तो ऑब्वियसली वो मिडिल क्लास या लोअर क्लास के लोग, पुअर लोग रहे होंगे। तो खैर यही इतना ही है चालकोलिथिक के सम के बारे में समझने के लिए। तो ये पीरियड इंपॉर्टेंट क्यों है फिर? क्योंकि इस समय वो लोग कॉपर का स्मेल्टिंग जानते थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे कॉपर बहुत काम आया। फर्स्ट टाइम उन्होंने पेंटेड पॉटरी का यूज़ किया है और founded first large village in the peninsular India. Peninsular India का जो पार्ट था वहाँ पे पहली बार कोई बड़े विलेज की उन्होंने स्थापना की थी। लेकिन साथ ही साथ इसके लिमिटेशंस भी थी। क्या थी कि जो डोमेस्टिकेशन एनिमल्स को जो पालते थे उनको स्लॉटर करते थे, उनका दूध निकालने की कला आर्ट अभी तक उनको नहीं आई थी। बहुत सारा हमको कब्रों से पता चला है कि बच्चों को दफनाया गया है। इससे पता चलता है कि बहुत इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट बहुत ज़्यादा हाई थी, मतलब बच्चे मरते थे और हेल्थ इश्यूज़, डिजीज़ बहुत ज़्यादा वहाँ पर फैली हुई थी। रूरल बैकग्राउंड तो ऑब्वियसली, क्योंकि साथ में हड़प्पा सिविलाइजेशन चल रही है जो अर्बन है, लेकिन यहाँ पर हमको कोई भी बड़े शहर का प्रमाण नहीं मिले हैं, साक्ष्य नहीं मिले हैं।
राइटिंग की कोई भी आर्ट उनको नहीं पता थी, क्योंकि इस तरह की कोई सील्स और हमको इंस्क्रिप्शंस नहीं मिले हैं। और उन्होंने इस चीज़ का भी एडवांटेज नहीं लिया कि इंडस वैली के लोग हमारे पास में रहते हैं तो हम उनसे कुछ सीख सके। जैसे इंडस वैली वाले मेसोपोटामिया से नहीं सीख पाए तो धीरे धीरे उनका एक हज़ार साल बाद डिक्लाइन हो गया। वैसे ही चालकोलिथिक पीरियड वाले अपने से एडवांस, मतलब ये हमेशा है, हमेशा है कि change is the continuous process, आपको सीखना ही सीखना पड़ेगा, नहीं तो आप डिक्लाइन हो जाएंगे। फिर आगे ये chalcolithic पीरियड हो गया। अब हम मेगालिथिक के बारे में बात कर लेते हैं। तो लिथिक मतलब पत्थर, मेगा मतलब बड़े बड़े। तो एक ऐसा पीरियड आया southern part of the country में कि जहाँ पर जो कब्र थी उनके चारों तरफ बड़े बड़े पत्थर लगाए जाने लगे। तो उस पीरियड को किस तरह से डिफाइन करें, तो उन्होंने मेगालिथिक पीरियड उसको नाम दिया है, लार्ज स्टोन्स। तो ये कितना, कौन सा समय है, 1100 से लेकर के 500 बीसी तक का ये टाइम हम कह सकते हैं। आ, मतलब कि नदर्न पार्ट में उस समय वैदिक एज थी और सदर्न पार्ट में मेगालिथिक पीरियड चल रहा था। मेनली ये पेनिनसुलर इंडिया में इमर्ज हुआ है। इसके एविडेंसेस कैसे पता चले, मैंने आपको बता ही दिया कि बहुत बड़े बड़े पत्थर कब्र के चारों तरफ रखे जाते थे। आप इंटरनेट पे भी इमेज सर्च करेंगे तो आपको पता चल जाएगा किस तरह से वो रखे जाते थे। कुछ आयरन इम्प्लीमेंट्स भी हमको यहाँ पर से मिले हैं और रोमन कॉइन्स मिले हैं, जिससे पता चलता है कि हाँ भाई रोमन तक भी उनका ट्रेड, रोम तक उनका इंडो रोमन ट्रेड उस समय डेवलप हुआ है। और पॉटरी भी इस तरह की मिली है जिसमें कुछ ऐसी चीज़ें स्टोर हुई हैं, या पॉटरी सो खुद भी ऐसी मिली है जो इंडो रोमन ट्रेड को इंडिकेट करती है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल भी नहीं दिए। जब हम हिस्ट्री ऑप्शनल पढ़ते थे तो उस टाइम हमको बहुत डिटेल में पढ़ना पड़ता था, लेकिन दो एग्जाम्पल आप याद रख सकते हैं। इन केस बाय चांस कभी गलती से क्वेश्चन आता है तो दो एग्जाम्पल हैं, ब्रह्मगिरी और मस्की, दोनों कर्नाटक में है। तो ये मेगालिथिक एज है। फाइनली किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, हड़प्पा सिविलाइजेशन जो कंटेम्प्रेरी है उससे आप कंपेयर करो। तो मैंने आपको सारे फीचर्स बताई दिए हैं, आप कभी भी कंपेयर कर सकते हैं। Draw the picture on the basis of sources found, source के हिसाब से आप कैसे पिक्चर बनाएंगे। तो मैंने आपको बताया कि एक बुल वहाँ से मिला है, फिर ऐसा भी पता चला है कि बीच में बड़ा घर है, चारों तरफ छोटे छोटे घर हैं, फिर हमको इरिगेशन के साक्ष्य मिले हैं, फिर हमको ग्रेवयार्ड से अलग अलग चीज़ें पता चली है, इनइक्वालिटी पता चली। तो बहुत सारे फीचर्स मैंने आपको बताए हैं। ये फीचर्स आप याद रखेंगे तो आठ दस पॉइंट आराम से बन सकते हैं और आप क्वेश्चन का आंसर कर सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद। आप सभी को नमस्ते। बुद्धिज़्म के बारे में हम इस लेसन में पढ़ने जा रहे हैं। जब अभी हम वैदिक एज के बारे में पढ़ चुके हैं, वैदिक एज जब 600 बीसी में ख़त्म हुई तो धीरे धीरे जनपद और महाजनपद उस समय निकल करके आए। ये हमारे यहाँ का दूसरा अर्बनाइजेशन था। पहला आप सभी को पता ही है हड़प्पा का था। तो इस समय ब्राह्मणिकल ऑर्डर और कई वैदिक इस तरह की प्रैक्टिसेस थी जिसके कारण से लोग त्रस्त हो चुके थे और उनके कारण कुछ नए धर्म और नई फिलोसफीज़ सामने निकल करके आई। उसी में से एक बुद्धिज़्म है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं और आगे भी पूछे जाएंगे, तो हम इसमें कोशिश करेंगे कि पूरा कवर करने की कोशिश, पूरा कवर हो जाए। और बाय चांस नहीं होता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। शेयर कीजिए, रिव्यू कीजिए, कमेंट कीजिए और आपका मन हो तो आप कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। खैर, सबसे पहले ये इसके उभरने के कारण क्या थे, इमर्ज क्यों हुआ ये? तो ब्राह्मणिकल डोमिनेंस, जैसा मैंने अभी आपको बताया कि पूरा जो सामाजिक और धार्मिक जीवन था लोगों का, उसमें ब्राह्मणिकल डोमिनेंस आ चुका था। जैसे कि अब आ, कोई भी उन सोशल मोबिलिटी नहीं थी। जो क्षत्रिय हैं वो क्षत्रिय ही हैं, जो वैश्य हैं वो वैश्य ही हैं, जो शूद्र हैं वो शूद्र ही हैं। वर्ण सिस्टम में इतना बुरी तरीके से डिवाइड हो चुका था कि आपस में मिल बैठ करके खाना भी दूभर था और वो जन्म के हिसाब से डिफाइन था, मतलब आदमी की कोई गलती नहीं है, कुछ नहीं कर सकता वो। जो रिलीजन था वो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो चुका था और बहुत महंगा हो चुका था, इन द सेंस कि आपको यदि कोई भी यज्ञ कराना है, कुछ भी कराना है, तो हर चीज़ में आपको कुछ ना कुछ ये पुजारी या किसी मंत्रों को सम्मिलित करना ही पड़ता था। साथ ही साथ उस समय इकोनॉमिक चेंजेस भी होने लग गए थे। जैसे एग्रीकल्चर के लिए बैल चाहिए पड़ते थे, लेकिन ब्राह्मण बोलते थे कि आप उनकी बलि दीजिए ताकि आपको स्वर्ग मिलेगा, तो लेकिन अभी तो कुछ हो नहीं रहा है, स्वर्ग जा कर के क्या करेंगे, तो इससे डिसेंट क्रिएट होने लगा। फिर साथ ही यूजुअरी जो होती है, मतलब उधार लेना जिसको बोल सकते हैं, उसको ब्राह्मणिकल ऑर्डर में कंडेम किया गया है। लेकिन जब एक शहरों का उदय हो रहा है और सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ डेवलप हो रही हैं, तो उधार लेकर के शुरू में कोई ना कोई व्यक्ति ज़रूर काम करेगा, तो लोगों में इस तरह से असंतुष्टता की भावना डेवलप होने लगी। और फिर नए मर्चेंट्स का एक नई क्लास डेवलप हुई, उभर करके आने लगी, जो उससे डिससेटिस्फाइड थे क्योंकि उनको मोबिलिटी चाहिए थी, वो इधर से उधर जा सकें, उधर से उधर जा सकें, जैसा कि अभी रिजिडिटी होने के कारण संभव नहीं था। खैर, आगे बढ़ते हैं। कुछ बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, लेकिन बेसिक पॉइंट्स में गौतम बुद्ध ने फाउंड किया। सिक्स्थ सेंचुरी बीसी में थे, लुम्बिनी में जन्म हुआ, कुशीनगर में उसको बोलते हैं महापरिनिर्वाण की उनको प्राप्ति हुई और बोधि उनको हुई थी बोध गया में, और पहला उन्होंने जो उपदेश दिया था अपना सारनाथ में दिया था। ये कुछ मुख्य बातें हैं। साथ ही साथ बुद्धिज़्म के बारे में ये तीन पिटक लिटरेचर के रूप में बहुत फेमस है। विनय पिटक जो डिसिप्लिन से रिलेटेड है, सुत्त पिटक जो बुद्ध, गौतम बुद्ध की जो टीचिंग्स हैं उनसे रिलेटेड है, और अभिधम्म पिटक जो उनकी, उनका दर्शन है, बौद्ध दर्शन है, उससे रिलेटेड है। बाद में जाकर के दो भागों में बट गया, एक हीनयान और एक महायान। हीनयान मतलब कि वो बुद्ध को भगवान नहीं मानते थे और ऐसा समझते थे कि जो मॉन्क्स हैं और नन्स हैं, मतलब महिलाएं जो दीक्षा ले लेती हैं और पुरुष दीक्षा ले लेती हैं, वो ही बुद्धिज़्म को फॉलो कर सकते हैं और वो भी बुद्ध जैसा कभी बन सकते हैं। महायान का ये कहना था कि हर कोई फॉलो कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेमैन कॉमन आदमी फॉलो कर सकता है और बुद्ध एक भगवान है, उनकी पूजा करो तो आप भी उनके उनके भक्त बन करके उनके पास पहुंच सकते हैं। तो हीनयान जो है वो नीचे वाली कंट्री श्रीलंका, थाईलैंड, मलेशिया में फेमस है और महायान जो है वो चाइना, जापान की तरफ ज़्यादा फेमस है। टीचिंग्स टीचिंग्स मेनली है कि ब्राह्मणिकल ऑर्डर के कम्प्लीटली अगेंस्ट है। और हम आगे देखते हैं कि इसमें उपनिषद का भी इन्फ्लुएंस मिलता है फिलॉसफी में, जैसे नॉन वायलेंस जो है, रिचुअल्स को उन्होंने कंडेम किया है, प्रीस्टली डोमिनेंस को उन्होंने कंडेम किया है और ज्ञान मार्ग का जो बढ़ावा दिया है। ऐसा लगता है कि ये उपनिषद से इन्फ्लुएंस हुआ है। वेदों को वो रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं, इसीलिए उनको हेटेरोडॉक्स सेक्ट भी कहा जाता है। इसके बारे में हम आगे वाले लेसन में देखेंगे, इसलिए अभी आप इतना ही समझें कि वेदों को वो रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं। फिर एक प्रतीप्ति समुत्पाद का उन्होंने डॉक्ट्राइन कंसेप्ट दिया है। प्रतीप्ति समुत्पाद में क्या होता है कि एक स्टेट जो है उससे अगली स्टेट को जन्म मिलता है, तो इससे ये ख़त्म होती है, उससे अगली स्टेट आई, फिर ये ख़त्म हुई, फिर इससे अगली स्टेट आई, इस ऐसे करके जो भविष्य है वो अनएंडिंगली हमेशा तक आगे तक चलता रहता है। जो सेंटेंस मैंने पहले बोला था अब वो ख़त्म हो गया, अब ये वाला सेंटेंस मैं बोल रहा हूँ, अब ये बोलूँगा, तो इस तरह से आगे चलता जाएगा, पीछे का ख़त्म होता जाता है। गॉड के एग्जिस्टेंस के बारे में कोई कमेंट वो नहीं करते हैं, कुछ नहीं बताते हैं। निर्वाण मिल सकता है, कैसे मिल सकता है? आप लाइफ टाइम में उसको मिल सकते, कैसे मिल सकता है उसके बारे में हम आगे देखेंगे, लेकिन आप उसको लाइफ टाइम में भी ले सकते हो बाय गेनिंग नॉलेज। सिर्फ आप ज्ञान प्राप्त कर लें तो आपको मिल सकता है, और जब आप मर जाते हो तो उसी को महापरिनिर्वाण कहा जाता है। चार मुख्य सत्य हैं इनके निर्वाण के को प्राप्त करने के लिए, नोबेल ट्रुथ जिनको बोलते हैं। एक है दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध और दुख निरोध गामिनी प्रतिपद। मतलब कि दुख है जीवन में, वो दुख का जो समुदाय है वो इच्छाओं से आता है, उन दुख को, दुख का निरोध करना है तो आपको इच्छाओं को रोकना पड़ेगा, और उन इच्छाओं को रोकने के लिए, उन, उस दुख का निरोध करने के लिए एक तरीका है, उसको बोलते हैं अष्टांगिक मार्ग। और ये है आपके सामने अष्टांगिक मार्ग। अष्टांगिक मार्ग के बारे में आप एक बार देख लीजिएगा, बाकी मेंस में तो आना ही नहीं है ये बिल्कुल भी। दो तीन नाम याद हो गए तो आप एज एन एग्जाम्पल लिख सकते हैं, बाकी प्री में भी पूछे जाने की संभावना मेरे हिसाब से तो कम ही है, फिर भी आप देख सकते हैं। खैर आगे बढ़ते हैं। सामाजिक डायमेंशन इस धर्म का क्या था? ये सामाजिक तरीके पे इसने कास्ट सिस्टम को एक तरह से रिजेक्ट किया, जो प्रेजेंट कास्ट सिस्टम था, और नया एक कास्ट सिस्टम लेकर के आए जिसमें क्षत्रिय ऊपर होने लगे, फिर ब्राह्मण आए। नॉर्मली ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र है, इसमें क्षत्रिय ब्राह्मण वैश्य और शूद्र का एक तरीके से इन्होंने सिस्टम डेवलप किया, और वो बहुत ज़्यादा रिजिड भी नहीं था। स्लेव्स को इन्होंने रिकॉग्नाइज़ किया, अनफॉर्चुनेटली जो स्लेव्स का है वो हमेशा ही हमारे इंडिया में चला आया है। विमेन का जो स्टेटस था वो मैन के इक्वल नहीं जा रहा। कहा जाता है कि बुद्ध संघ में उनकी एंट्री भी नहीं देना चाहते थे, लेकिन उनकी जो एक माता स्टेप मदर थी उनके कहने पर उनकी एंट्री दी, लेकिन उनको फिर उस पर कुछ ना कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई, जैसे कि जब भी मॉन्क्स जाएंगे तो नन्स को उठना पड़ेगा और इस तरह की कुछ ना कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगाई गई। एजुकेशन स्प्रेड में बुद्धिज़्म का बहुत ज़्यादा योगदान है और आगे जाकर के हम देखेंगे कि नालंदा विश्वविद्यालय और तक्षशिला इन पर बुद्धिज़्म का बहुत प्रभाव रहा। इकोनॉमिक डायमेंशन क्या है? अर्बन नीड्स को सपोर्ट किया। ऑब्वियसली अर्बनाइजेशन में जितने भी मेनली मर्चेंट्स एंड ट्रेडर्स थे वो इस धर्म की तरफ प्रभावित हुए। प्रैक्टिस ऑफ यूजुरी वॉज, मतलब बोरोइंग करने की प्रैक्टिस को, मनी लेंडिंग की प्रैक्टिस को इन्होंने अलाउ किया। स्प्रेड कहाँ से कहाँ तक था? तो हमने देखा कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट से निकल करके सेंट्रल एशिया भी गया, इंडियन सब कॉन्टिनेंट से निकल करके तिब्बत, चाइना, कोरिया, जापान भी गया और इंडियन सब कॉन्टिनेंट से श्रीलंका, साउथ ईस्ट एशिया भी गया। श्रीलंका तो ऐसे गया था कि अशोक ने के जो पुत्र पुत्री थे महेंद्र और संघमित्रा, उनको उसने श्रीलंका भेजा था सीलोन कि वहाँ जाकर के आप प्रचार करो। इसलिए बोधि वृक्ष के एक शाखा लेकर के इस प्रकार का कुछ लेके वो वहाँ गए थे और वो वृक्ष आज भी वहाँ पर है। खैर, कैसे इतना ज़्यादा स्प्रेड हुआ? आज भी इतना ज़्यादा हम स्प्रेड देखते हैं एशिया और एशिया पैसिफिक में, तो कैसे हुआ? बहुत सरल है, आप अपना दिमाग लगाएंगे तो आपको खुद भी बहुत सारे कारण मिल जाएंगे। बाकी मैं कुछ यहाँ पर मेंशन किए देता हूँ, जैसे सिंप्लिसिटी इन द टीचिंग्स बहुत सरल है, मिडिल पाथ उन्होंने अपनाया है, कोई कठिन नहीं है, एक सिंपल लैंग्वेज में सारी चीज़ें लिखी गई हैं जिसका नाम है पाली लैंग्वेज। कास्ट सिस्टम में बिलीव नहीं करते थे तो ऑब्वियसली फेमस होना ही होना था। बुद्ध की स्वयं की पर्सनैलिटी बहुत ज़्यादा एकदम गज़ब की थी, लोग देखते ही उनसे प्रभावित हो जाते थे, तो उनकी शिक्षाओं से तो प्रभावित होना ही था। संघ जो था उनका एक काम था कि वो इस तरह की फेथ्स को आगे लेकर के जाते थे। फिर रॉयल पैट्रोनेज मिला, अशोक, कनिष्क और हर्ष जैसे इतने बड़े बड़े, मतलब ancient history में यदि हम नाम पढ़ेंगे तो इन्हीं कुछ राजाओं के नाम याद रहते हैं और उन सब ने ही यदि रॉयल पैट्रोनेज दिया हो तो ज़रूर ही इसका स्प्रेड होना था। फिर अशोक ने तो हम मगध एम्पायर में अलग से पढ़ेंगे, बाकी अशोक ने एक स्पेशल अपॉइंट किए थे धर्म महामित्र, जो इन इन सारी शिक्षाओं को जगह जगह पहुंचाते थे। इंस्क्रिप्शंस उसने लगाए थे रॉक पिलर, रॉक के पिलर पे, जिसमें सारी चीज़ें थी, और धम्म यात्रा भी वो निकालते थे ताकि ये सारी चीज़ें आगे बढ़ सके। मिडिल पाथ अपनाया, ये तो हमने देख लिया है। लेकिन डिक्लाइन क्यों हुआ? बहुत सरल है, बाद में जाकर के करप्शन आ गया लोगों में, सारे डिसिप्लिन छोड़ दिए, फ्लैश, फिश, वाइन, विमेन, ये तो हमेशा का ही है। ये इसके कारण से उन्होंने पूरा डिसिप्लिन ख़राब किया। ब्राह्मणिकल ऑर्डर का रिवाइवल होने लगा, ब्राह्मणिकल ऑर्डर में नई नई चीज़ें आने लगी, पेट्रोनेज ख़त्म हो गया। गुप्ता ने ब्राह्मणिकल ऑर्डर को ज़्यादा पेट्रोनेज दिया था। राजपूत वायलेंस में बिलीव करते थे तो नॉन वायलेंस का खेल ख़त्म हो गया। मुस्लिम जब आया तो, तो एकदम ही डाउनफॉल हो गया, सब कुछ ख़त्म हो गया। और फाइनल मुस्लिम कॉन्क्वेस्ट के बाद में और इंटेलेक्चुअल जो एक्टिविटी थी उसका भी डिक्लाइन होने लगा। वज्रयान आने के कारण वो मंत्र तंत्र में ज़्यादा विश्वास करने लगे और ये तांत्रिसिज्म डेवलप हुआ, तो सब कुछ ख़त्म हो गया। इस तरह से हमने बुद्धिज़्म पढ़ा।
कोई भी आपको डाउट हो तो आप हमेशा मेरे से पूछ सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद। आप सभी को नमस्ते। जैसा हमने देखा था कि वैदिक एज 600 बीसी तक थी और उसके बाद छोटे छोटे गांव जनपद बन गए और जनपद ही बड़े होते होते महाजनपद बन गए और तब हमारे इंडियन सब कॉन्टिनेंट का दूसरे शहरीकरण अर्बनाइजेशन शुरू हुआ। आ, तो उसी के बारे में हम इसमें पढ़ेंगे और साथ ही साथ उन महाजनपदों में भी एक एम्पायर जो था वो सबसे आगे निकल करके आया जिसका नाम था मगध एम्पायर। तो उसके बारे में हम इस लेसन में पढ़ने जा रहे हैं। आप कभी भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं इस चीज़ के लिए ताकि जो फ्री एजुकेशन है आगे तक लोगों तक पहुंचती रहे। और रिव्यू और शेयर भी कीजिए इन लेसन्स को ताकि हिंदी में जो लोग सुनना चाहते हैं वो सुन सकें। खैर आगे बढ़ते हैं। तो वैदिक एज के बाद में ये अर्बनाइजेशन का राइज कैसे हुआ, अचानक से ये अर्बनाइजेशन कैसे सामने, अचानक से तो क्या एक ग्रेजुअल प्रोसेस ही थी, लेकिन ये कैसे सामने निकल करके आई। तो ये जो पॉइंट्स मैं बता रहा हूँ ये हमेशा कोई भी अर्बनाइजेशन पूरी दुनिया में कहाँ भी हो लगभग लगभग सारे पॉइंट सेम ही होंगे, तो आप इनको हमेशा कहीं भी यूज़ कर सकते हैं, इवन प्रेजेंट कंटेक्स्ट में भी यदि कोई इस तरह का क्वेश्चन आता है तो भी। सबसे पहले availability of the agriculture surplus. Obviously जब लोगों को दूसरी चीज़ में यदि इंडल्ज होना है तो उसके लिए पहले प्राइमरी एक्टिविटी का सरप्लस होना ज़रूरी है, तभी सेकेंडरी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में लोग अपना ध्यान लगा पाएंगे। तो सरप्लस था खेती बाड़ी का, इसलिए ये बहुत बड़ा कारण था। स्क्रिप्ट का नॉलेज था, स्क्रिप्ट का नॉलेज होने के कारण से बहुत सारे काम उनके आसान हो गए, इकोनॉमिक ट्रांजैक्शंस अच्छे से होने लग गए, फिलोसफिकल डायमेंशन डेवलप हुआ, सामाजिक तौर तरीके बहुत अच्छे होने लग गए। मोनेटाइजेशन ऑफ द इकोनॉमी, ये पहली बार ऐसा था कि मनी का, करेंसी का यूज़ आर्थिक स्तर पर सामने आया था। पंच्ड मार्क कॉइन्स जो थे वो यूज़ किए जाते थे। बहुत डेवलप्ड सिस्टम तो नहीं था और मेनली बार्टर सिस्टम ही चलता था। बार्टर सिस्टम मतलब एक चीज़ आप दीजिए दूसरी चीज़ आप हमसे लीजिए, इस तरह का। लेकिन फिर भी कॉइन्स पहली बार सामने निकल करके आए थे। कॉइन्स के बारे में एक अलग से लेसन हम बनाएंगे जिसमें पूरा आप उसको समझ सकते हैं। गिल्ड सिस्टम यहाँ पर इमर्ज हुआ था। गिल्ड को बोल सकते हैं एक संस्था की तरह थी जिसमें कोई एक स्पेसिफिक स्किल के ऊपर वो काम करते थे। सपोज कीजिए वो लेदर इंडस्ट्री है, तो वो गिल्ड यदि लेदर इंडस्ट्री के ऊपर काम कर रहा है तो उसका एक मालिक होता था और वो अपने अंडर अप्रेंटाइजेस मतलब काम करने वाले ट्रेनर्स बहुत सारे रखता था और वो उसमें रह करके काम करते थे और इस तरह से पूरा सिस्टम चलता था। और इतना बढ़िया था कि राजा की ऑटोनॉमी, राजा भी इस पर ज़्यादा अधिकार नहीं जमा सकता था। गिल्ड की खुद की बराबर ऑटोनॉमी चलती थी, उनके खुद के अपना श्रेणी बल होता था, मतलब बॉडीगार्ड्स वगैरह होते थे। तो एक अपने आप में पूरा वो ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन था। पॉलिटिकल यूनिफिकेशन होने लगा। पॉलिटिकल यूनिफिकेशन होने के कारण बहुत सारे, जैसे सोलह महाजनपद तो बहुत ज़्यादा फेमस हैं ही, तो इस तरह से वो सामने निकल करके आने लगे। सोलह महाजनपद मेंस के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन प्रीलिम्स में उसमें से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है, बस आपको क्या करना है, इंटरनेट पे जा कर के आप एक मैप देख सकते हैं सिक्सटीन महाजनपद का, और हर एक महाजनपद का नाम और उसकी राजधानी जब प्रीलिम्स हो उसके ऑब्वियसली कुछ दिन पहले ही जा कर के उसको याद कर लें, ताकि यदि मैच द फॉलोइंग या इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है तो आप चंपा को अंग देश से और मथुरा को किसी से और पैठन को किसी से, उज्जैन को किसी से, इस तरह से मिलाना सीख सकें। बस उतना ही उसकी इंपॉर्टेंस है। और फाइनली एक कारण ये था कि जो रिलीजियस पॉलिसी लेकर के आए थे हेट्रोडॉक्स सेक्ट, मतलब कि बुद्धिज़्म और जैनिज़्म का इस टाइम जो इमरजेंस हुआ था वो भी अर्बनाइजेशन में उसने अपना सहयोग दिया। खैर आगे बढ़ते हैं। वो जो सोलह महाजनपद थे उसमें भी एक जो बीच का एम्पायर था जो बिहार और यूपी की तरफ था, मुख्य रूप से पटना के आसपास ऑब्वियसली, उसका नाम था मगध एम्पायर, वो सबसे आगे निकल करके आया। तो बाकी सब में से सिर्फ मगध के पास ऐसी क्या खासियत थी कि उसका राइज हुआ, ये हम देख लेते हैं। सबसे पहले इकोनॉमिक स्ट्रेंथ थी उनके पास में। क्या फर्टाइल प्लेन्स थे। फर्टाइल प्लेन्स क्यों थे? क्योंकि गंगा वहाँ से बह रही है, सोन वहाँ से बह रही है, पुनपुन वहाँ से बह रही है, घग्गर वहाँ से बह रही है। आपको यदि पटना का ज्योग्राफी पता हो तो ये चार नदियाँ उसके आसपास से निकलती हैं, तो बहुत फर्टाइल प्लेन था। क्लाइमेटिक कंडीशंस बहुत फेवरेबल थी। ऑब्वियसली नदर्न प्लेन्स का पूरा क्लाइमेट बहुत अच्छा है। आर्ट एंड क्राफ्ट धीरे धीरे बहुत ज़्यादा डेवलप हो गया था वहाँ पर, और ट्रेड एंड कॉमर्स भी वहाँ पर डेवलप होने लगा। ट्रेड एंड कॉमर्स का एक्सटर्नल ट्रेड इस तरह से डेवलप हुआ कि ताम्रलिप्ति एक बंगाल में एक जगह है जो बे ऑफ बंगाल में, मतलब एक पोर्ट की तरह ही है, तो वहाँ से वो बाहर इंटरनल ट्रेड कर सकते थे। और जैसे मैंने बुद्धिज़्म वाले लेक्चर में बताया था कि अशोक ने भी अपने पुत्र पुत्री को श्रीलंका बुद्धिज़्म का प्रचार करने भेजा था, तो वो यहीं से भेजा था, इसी पोर्ट से भेजा था। उनके पास में पॉलिटिकल मिलिट्री स्ट्रेंथ थी। कैसे? क्योंकि पहली बात तो उनके पास में नेचुरल डिफेंस था। इनिशियली उनकी कैपिटल थी राजगीर, जो पांच हिल्स से सराउंडेड है, तो अपने आप डिफेंस हो गया। बाद में उनकी कैपिटल थी पाटलिपुत्र, जो तीन नदियों से तो एकदम ही एक्यूरेट तरीके से सराउंडेड है, तो इस तरह से उनका नेचुरल डिफेंस हो गया। दूसरा, आयरन माइंस की वहाँ पे अवेलेबिलिटी होने के कारण से जो वेपन्स थे वो बहुत अच्छे उनके बनने लग गए। फॉरेस्ट आसपास बहुत ज़्यादा है बंगाल में और उस तरफ, तो फॉरेस्ट रिसोर्सेज उनके पास में बहुत ज़्यादा अवेलेबल थे। और हमको पता है कि जो एलिफेंट्स हैं वो ईस्टर्न इंडिया में पाए जाते हैं, तो जो ईस्टर्न इंडिया जिसके कब्जे में, मतलब हाथी उसके कब्जे में, तो मगध एम्पायर के पास में हाथी आ गए और उन्होंने मिलिट्री में उन हाथियों का बहुत ही तरीके से यूज़ किया और पूरा जो उस टाइम का एम्पायर था वो उनके अंडर में आ गया। एक कारण और भी है, वो है सोशियो कल्चरल स्ट्रेंथ। तो वो क्या थी कि ये जो पूरा पाटलिपुत्र वाला रीजन था ये वैदिक इन्फ्लुएंस के बाहर था। वैदिक एज जो है वो अभी के पाकिस्तान और इंडिया का रीजन मिला लें तो तक्षशिला पेशावर से लेकर के यूपी में अही क्षेत्र यहाँ तक के आसपास पहुँच पाई थी, लेकिन पाटलिपुत्र तो बहुत दूर हो गया उससे। फिर जैनिज़्म और बुद्धिज़्म का प्रभाव यहाँ पर बहुत ज़्यादा था, इसलिए मगध एम्पायर अशोक तो एकदम आप जानते ही हैं, चंद्रगुप्त मौर्य जैनिज़्म के फॉलोअर थे, अशोक जो थे वो बुद्धिज़्म के फॉलोअर थे। और रोल ऑफ रूलर्स, इसको कभी नहीं नकारा जा सकता कि इतने गजब के रूलर उनके पास थे। जैसे मैं नाम यहाँ पे बताता हूँ आपको, बिंबिसार, अजातशत्रु, शिशुनाग, महापद्मनंद, इतने जोरदार रूलर उनके पास रहे हैं। और ऑब्वियसली अशोक, ग्रेट अशोक वो तो थे ही। तो इसके कारण से मौर्य मगध एम्पायर डेवलप हुआ। और मगध में ही फिर एक डायनेस्टी आई जिसको शुरू किया चंद्रगुप्त मौर्य ने, और वो mauryan dynasty जो थी इतनी आगे जा कर के फैली कि mauryan dynasty और मगध एम्पायर फिर अलग नाम रहे ही नहीं, दोनों एक दूसरे के ही नाम हो गए। तो उसी मौर्यन पॉलिटी, जब चंद्रगुप्त मौर्य ने शासन किया और उसके बाद में अशोक, उस पॉलिटी की खासियत क्या थी? मगध एम्पायर में तो अलग अलग लोग आए, बिंबिसार के बाद में फिर शिशुनाग आ गए, फिर ये आ गए, तो ये पॉलिटी कोई बहुत विस्तृत डेवलप नहीं कर पाए, लेकिन मौर्यन एक ही डायनेस्टी चली, तो इनकी पॉलिटी क्या थी, इसके फीचर्स हम देखते हैं। मोनार्किकल थी ऑब्वियसली, सेक्युलर थी, ऐसा नहीं कि किसी एक धर्म को बहुत ज़्यादा बढ़ावा देते हो और बाकियों को पीछे छोड़ रखा हो। जैनिज़्म बुद्धिज़्म दोनों ही बराबर फ्लोरिश हुए और साथ ही साथ ब्राह्मण जो थे वो भी साथ में बहुत ज़्यादा फ्लोरिश हुए हैं। प्रोविंशियल सिस्टम यहाँ पे डेवलप हुआ। ऐसा था कि बीच में राजा है और अलग अलग प्रोविंसेस बना दिए थे, इसलिए एक ही राजा का जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो बहुत ज़्यादा उसको इतनी तकलीफ़ नहीं उठानी पड़ती थी, और बराबर उसने जो एडमिनिस्ट्रेशन था वो सब लोगों में बांट दिया था, इसलिए एडमिनिस्ट्रेशन बहुत अच्छा था। स्टेट जो है उसने बहुत मेन रोल प्ले किया इकोनॉमी को बढ़ावा देने के लिए, वेट्स एंड मेजर्स और इस तरह की सारी चीज़ें वही डिफाइन करता था। ब्यूरोक्रेसी के एलिमेंट्स आना डेवलप होने लग गए थे। जैसे mauryan dynasty में एक तीर्थ था, उसके अंडर में फिर अध्यक्ष होते थे, फिर उसके अंडर में महामात्य होते थे, तो इस तरह से ब्यूरोक्रेसी भी डेवलप होने लगी। मिलिट्री स्टेट के एलिमेंट्स तो थे ही, कौटिल्य और मेगस्थनीज बताएंगे, उसमें चतुरंग बल का पूरा वर्णन आता है कि एक सैनिक होते हैं, घोड़े होते हैं, हाथी होते हैं और रथ होते हैं। इस तरह से सारी चीज़ें बताई जाती हैं। ये पॉलिटी लगभग लगभग सेम रही, लेकिन जब अशोक आए तो उस उनके आने के बाद में कुछ चीज़ें चेंजेस हुई। हमें ये याद रखना है हिस्ट्री में कब चेंजेस हुए और क्या चेंजेस हुए, बस इन्हीं पे क्वेश्चन सबसे ज़्यादा बनते हैं। तो आप बस ध्यान रखिए कि हम कहाँ से स्टोन एज से शुरू किए थे और अब अशोक तक आ चुके हैं धीरे धीरे। तो अशोक क्या चेंजेस मौर्यन पॉलिटी में लेके आए? सबसे पहली बात तो वो सब वेल अपने सब्जेक्ट अपनी प्रजा का वेलफेयर सोचने लगे थे। मिलिट्री स्ट्रेंथ से ज़्यादा वो वेलफेयर पे ज़्यादा ध्यान देते थे। धम्म यात्रा ऑर्गेनाइज करते थे। यात्रा ऑर्गेनाइज करने के कारण वो खुद जा कर के लोगों से मिलते थे और बुद्धिज़्म का प्रचार, या फिर कहें कि एक राष्ट्र धर्म का प्रचार वो करते थे। एक अशोक धम्म एक अलग से आया था जिसके बारे में हम अलग से लेसन में पढ़ेंगे भी। फिर कॉन्स्टिट्यूशनल कैरेक्टर था, और क्योंकि सारे ऑफिशियल्स की ड्यूटीज़ डिफाइंड थी, सबको पता था कि क्या क्या करना है, और एडिक्ट पे लिखा हुआ था वो सब कुछ। धम्म घोष की पॉलिसी आ गई, भेरी घोष। भेरी घोष मतलब लड़ाई, और उसकी जो कलिंग के बाद में उन्होंने कोई लड़ाई नहीं की, हम सब जानते ही हैं। तो इसका असर क्या हुआ, पॉलिटिकल यूनिफिकेशन हो गया, सब चीज़ों में प्रोग्रेस हुई, पीस एंड स्टेबिलिटी आ गई, आउटर वर्ल्ड के साथ भी बहुत अच्छा कॉन्टैक्ट हमारा बनने लगा, और सिविल क्रिमिनल जो कोर्ट थे वो अलग होने के कारण से जुडिशियल सिस्टम भी बहुत अच्छा डेवलप हुआ। लेकिन कुछ नेगेटिव भी आए इसके कारण। नेगेटिव ये थे कि ये सारी चीज़ें किंग की पर्सनैलिटी पे डिपेंड करती है। यदि लोकल किंग आ गया तो सब कुछ खत्म हो गया, जुडिशियल सिस्टम बहुत हार्श हो गया, कई बार ब्यूरोक्रेसी भी बहुत मिसयूज़ होने लगी, और स्पाइस जो थे वो गलत काम भी करते थे। धन्यवाद, जय हिंद। आप सभी को नमस्ते। यहाँ मसूरी में थोड़ी ठंड बढ़ गई है तो शायद मेरी आवाज़ थोड़ी दबी हुई आए, तो उसके लिए पहले ही आप सभी से क्षमा चाहता हूँ। मगध एम्पायर का पहला पार्ट हम देख चुके हैं जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ें देखी। अब हम जो पार्ट टू है उस जिसमें हम थोड़ा administration, social cultural life, economic life उस समय की कैसी थी और मगध एम्पायर फाइनली डिसइंटीग्रेट कैसे हुआ उसके बारे में पढ़ेंगे। आप हमेशा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और शेयर कीजिए, रिव्यू कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि ये जो हिंदी वाले लेक्चर्स हैं बहुत ज़्यादा लोगों तक पहुंच सकें। खैर शुरू करते हैं। एडमिनिस्ट्रेशन दो भागों में डिवाइडेड था, एक था सेंट्रल और एक प्रोविंशियल। मतलब कि अभी का आप सेंटर और स्टेट में जिस हिसाब से डिवाइडेड है वैसे ही सोच सकते हैं। सेंटर पे किंग था, किंग के साथ में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स थे, और मतलब बहुत बेसिक है, ये आपको याद करना इजी होगा। और फिर ऑफिशियल्स थे, जैसे अभी प्राइम मिनिस्टर, फिर उसके मंत्री और उसके साथ में जो ब्यूरोक्रेट्स हैं। तो तीर्थ और अध्यक्ष उनके नाम हुआ करते थे। साथ में ही जैसे कि मुंबई का एक अलग से कमिश्नरेट सिस्टम चलता है, वैसे ही पाटलिपुत्र जो उनकी कैपिटल सिटी थी उसका एक अलग से ही एडमिनिस्ट्रेशन चलता है। हाँ, एक चीज़ और, ये पूरा एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में हमको अर्थशास्त्र जो कौटिल्य ने लिखा है और इंडिका जो मेगस्थनीज ने लिखी है उनसे पता चलता है। कुछ चीज़ों में मतभेद भी है लेकिन हम उसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। जो जो चीज़ें हमको सेम मिलती हैं या कुछ इसमें से और कुछ इसमें से मिलता है तो उसको मिला करके ये पूरा हिस्ट्री क्रिएट की गई है, हिस्ट्रीयोग्राफी हुआ है। खैर आगे मिलिट्री चार भागों में डिवाइडेड थी, इन्फेंट्री पैदल, कैवलरी जो घोड़े पे सवार थे, चैरियट जो रथ पे सवार थे और एलिफेंट्स जो हाथी पर सवार थे। यह अर्थशास्त्र से हमको मिलता है। साथ ही एस्पियोनेज सिस्टम था, मतलब कि जासूसी का सिस्टम बहुत अच्छा डेवलप था जो डायरेक्ट किंग से कांटेक्ट में रहते थे। जो जुडिशरी थी वो दो भागों में डिवाइडेड थी, एक सिविल और एक क्रिमिनल। मतलब ये बहुत ही एक अच्छा सिस्टम माना जा सकता है जो आज के ज़माने में भी फॉलो किया जाता है। टैक्स कलेक्शन ऑब्वियसली होता था तभी इतना बड़ा एम्पायर टिक सकता है। तो समाहर्ता जो होते थे वो टैक्स को कलेक्ट करते थे।
सोशल कल्चरल लाइफ, वर्णाश्रम धर्म का सिस्टम कॉन्सेप्ट अभी भी था, लेकिन ये कंसेप्ट मेनली वर्ण मतलब आपको पता है क्षत्रिय, ब्राह्मण, वैश्य, शूद्र, आश्रम भी आपको पता है, ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, संन्यास, वानप्रस्थ आश्रम, तो इनको मिलाकर के एक कंप्लीट जो सिस्टम था वो इवॉल्व था, लेकिन ये मेनली थ्योरेटिकल था। जैसे कि आप सभी देख सकते हैं कि संन्यास बहुत कम ही लोग लेते थे, वानप्रस्थ की तो बात ही क्या करनी, और 25 वर्ष में 25 वर्ष तक ब्रह्मचर्य होना चाहिए, तो वो भी क्या पता कितने लोग फॉलो कर पाते होंगे, खैर बहुत डाउटफुल है, लेकिन ये मेनली थ्योरेटिकल कंसेप्ट है। सात टाइप ऑफ मैरिज थी जिसमें शुरू की तीन चार अच्छी मानी जाती थी, फिर धीरे धीरे एक राक्षस और पैशाचिक टाइप की भी मैरिजेस का कल्चर था वहाँ पे कि भाई लड़की को उठा करके ले गए तो ये बहुत गलत तरीका माना जाता था, ऑब्वियसली आज भी गलत ही माना जाता है। खैर मेगस्थनीज ने स्लेवरी को डिनाई किया कि स्लेवरी उस समय नहीं थी, लेकिन वहाँ पर थी, अनफॉर्चुनेटली वहाँ पर थी। और ये आप ध्यान रखें कि पूरे एंशिएंट इंडिया में लगभग हर जगह स्लेवरी तो रही ही है। स्टेटस ऑफ वेमेन हाई था, बहुत अच्छा उनको ट्रीट किया जाता था। इवन जो किंग के बॉडीगार्ड्स थे वो भी एज ए वेमेन एम्प्लॉय किए गए थे। इंडियंस का हाई मॉरल कैरेक्टर होता है और वो बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं, इस तरह का मेगस्थनीज ने कहा है, तो ऐसा का ऐसा ही आप लिख सकते हैं। इकोनॉमिक लाइफ, जो पीजेंट्स थे, किसान थे, उनको इनकरेज किया गया बाकायदा कि वो बहुत और ज़्यादा लैंड अपने कल्टीवेशन में लेके आएँ और ज़्यादा ज़मीन पर खेती करें ताकि वो भी उपजाऊ हो सके। और आ, हमेशा ये बात तो है ही कि यदि प्राइमरी एक्टिविटी अच्छी होगी तभी आप सेकेंडरी एक्टिविटी को सपोर्ट कर पाएंगे। प्रिजनर ऑफ वॉर्स जो थे, जैसे कि अशोक के टाइम में भी हुआ कि भाई वो जो लड़ाई के बाद में जिनको पकड़ा गया उनको मारा नहीं गया, तो इतने सारे जो प्रिजनर्स थे उनको कल्टीवेशन के लिए यूज़ किया गया। तो मतलब ये बहुत ही अच्छा तरीका मैं समझ सकता, मतलब हम समझ सकते हैं कि सांप भी मर गया और लाठी भी ना टूटे, उस तरह का काम ही हो गया। इरिगेशन फैसिलिटीज़ भी बहुत अच्छी डेवलप की गई प्रॉपर। ये यहाँ तक तो प्राइमरी एक्टिविटीज़ की बात है। हमेशा आप इकोनॉमिक लाइफ में लिखे तो पहले प्राइमरी एक्टिविटीज़, फिर सेकेंडरी एक्टिविटी, फिर गिल्ड सिस्टम प्रॉपर डेवलप था। गिल्ड मतलब कि एक इंस्टीट्यूशन की तरह है जहाँ पर एक मालिक होता था, वो किसी एक प्रॉपर स्किल को सिखाता था, जैसे लेदर वर्किंग, स्टोन कटिंग, कुछ भी हो सकता है वो, और लोग उस पर मिल करके काम करते थे। और वो गिल्ड सिस्टम बहुत अच्छी तरह से बिल्ड था, उसका अपना खुद का श्रेणी बल होता था, उसका खुद का अपनी ऑटोनॉमी होती थी, राजा उसमें ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करता था। Quality of goods checked by the state, state पूरे जो भी प्रोडक्ट्स बन रहे हैं उनकी क्वालिटी को चेक करता था और यदि बेकार तरीका हुआ तो उसको पनिश भी किया जाता था। फिर बहुत सारे ट्रेड रूट भी उस समय डेवलप हो गए थे, जैसे कि एक मेन तो उत्तरापथ है जो तक्षशिला से लेकर के चंद्रकेतुगढ़ जो बंगाल में है वहाँ तक जाता था, और आसपास के बहुत सारे जो राज्य थे उस समय के समसामयिक, उससे फ्रेंडली रिलेशन भी डेवलप किए गए थे। अब फाइनली लेकिन इस मगध एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन कैसे हुआ जो इतने सालों तक चला, लगभग ढाई सौ बीसी तक या दो सौ बीसी तक चला।
तो उसका डिसइंटीग्रेशन फाइनल कैसे हुआ? तो फाइनली सेंट्रलाइज्ड मोनार्की के अपने लिमिटेशन होते ही हैं। जब आप इतना बड़ा एरिया अपने अंडर में ले लोगे और एक ही होगा पाटलिपुत्र से जो गवर्न करेगा, तो धीरे धीरे और डेवलप होने लग जाएंगे और आपका राज्य ख़त्म होना ही है। ब्यूरोक्रेट्स जो थे वो मिसयूज़ ऑफ पावर करते थे। इवन कुछ जगह ऐसा है शायद तक्षशिला में जहाँ पर अमात्यों ने इतनी ज़्यादा गड़बड़ कर दी थी कि लोग उनको दुष्ट अमात्य कहने लग गए थे। ये इस, ये भी आप कोट कर सकते हैं। फॉरेन इन्वेजन होने लग गए 206 बीसी में। ग्रीक, इंडो ग्रीक्स जो थे, ये इंडो ग्रीक है वो, उन्होंने ये ट्रेंड शुरू किया और धीरे धीरे करके फिर पहलवा, शक सब आने लग गए। पावरफुल स्टेट की इमरजेंस हो गई साइड में, जैसे सातवाहन जो थे वो डेक्कन ये रीजन में आने लग गए, इक्ष्वाकु भी उसी समय इमर्ज होने लग गए। तो इस तरह से मगध एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन हुआ और ये हमने मगध एम्पायर पूरा पढ़ा। अब इसके आगे पोस्ट मौर्यन एज, जब ये मगध एम्पायर और मगध एम्पायर में भी मेनली मौर्य, जो मौर्य चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक का काल कहा जाता है, उसके ख़त्म होने के बाद में फिर इंडिया की लाइफ कैसी रही उसको हम अगले लेक्चर में देखेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।